Okay, तो बच्चों एक बार सब लोग कमेंट करके मुझे बता दीजिए, क्या हम सब लोग लाइव हो चुके हैं, है ना? आपको मेरी ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, जल्दी बताइए। तो बच्चों बहुत जल्दी आप लोग के पास दो परीक्षाएं आने वाली हैं, उनमें से एक आपका होगा जीडीसी, मतलब जीडीसी के थ्रू आपकी एएलपी और टेक्नीशियन की भर्ती होगी, और दूसरी ओपन भर्ती होगी जिसका नाम होगा एएलपी टेक्नीशियन। बच्चों इन दोनों भर्तियों में अगर आपको अपना सिलेक्शन कंप्लीट करना है तो आप लोग को एक सब्जेक्ट डेफिनेटली तैयार करना होगा, उसका नाम होगा basic science engineering drawing यानी बीएसईडी, है ना। तो आप मेरे साथ बीएसईडी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा रहे हैं, और बच्चों ये प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन होंगे, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे हमारे कह सकते हो शिफ्ट वाइज। ओके, पहले एक बार सब लोग कमेंट करके मुझे बता दो, आपको मेरी ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, बताइए जल्दी से। ओके, तो सब लोग जल्दी से फटाफट एक बार सेशन को शेयर कर दो, लगता है कि आज नोटिफिकेशन नहीं दे पाया है, है ना। तो बीएसईडी एक ऐसा सब्जेक्ट होगा जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा। आज हम लोग जो पेपर देखने वाले हैं वो 23 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट का देखने वाले हैं कि 23 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट में कैसा पेपर पूछा गया था, है ना। चलो तो चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं, थोड़ा अगर और आगे बात कर लेते हैं। तो जीडीसी का एक ऐसा बैच जिसमें आप कंप्लीट सीबीटी 2 की तैयारी करेंगे, और ये सिर्फ 499 में आपका कंप्लीट जीडीसी स्पेशल बैच है। तो जो लोग एएलपी में पहले से, रेलवे में पहले से जॉब कर रहे हैं तो वो लोग इस बैच को ज्वाइन कर लें। बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ इस नंबर पे फोन कॉल करके बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए। चलो इसके अलावा कंप्लीट फाउंडेशन बैच, मतलब अगर आप एएलपी टेक्नीशियन की तैयारी करते हैं तो ये बैच आपका ब्रह्मास्त्र बैच होगा। ये ऐसा बैच होगा जो उसमें आईएलपी में 100% सिलेक्शन दिलाएगा। ये एक ऐसा बैच है जिसमें आपको सीबीटी 1 और सीबीटी 2 दोनों की कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और योडी 10 ये कूपन कोड लगाकर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, है ना, डिस्काउंट के साथ आठ सौ चौसठ रुपए में केवल। चलो आगे बढ़िए, ठीक है। चलो इसके बाद अगर आप इंडिविजुअल बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं एएलपी टेक्नीशियन से रिलेटेड, तो आप इंडिविजुअल बैचेस और इसके अलावा कुछ कॉम्बो भी ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे फाउंडेशन बैच, इसमें सब कुछ मिलेगा आपको। ट्रेड प्लस बीएसईडी ज्वाइन कर सकते हैं, साइंस प्लस बीएसईडी ज्वाइन कर सकते हैं और बीएसईडी बैच अकेले, है ना। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर पर फोन कर सकते हैं, और उसके अलावा वो भी एक प्रोसीजर है कि आप माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, है ना। Good evening, good evening, good evening, है ना। चलो आज के पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। देखते हैं बच्चा पहले क्वेश्चन का आंसर कितने लोग देते हैं, फटाफट जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। Good evening, good evening Satyendra, Rahul Rana, Bittu, Sandeep Bhardwaj, है ना, आंसर दीजिए।
ओके, तो थोड़ा भाई भाई सब लोग फटाफट एक बार सेशन को शेयर कर दे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर बोला जा रहा है कि विमा सूचक डायमेंशन रेखा के सिरों पर मौजूद तीर की नोट खाली जगह इतनी लंबी होती है और इतनी चौड़ी होती है। आप मुझे बताइए इसका सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए। देखो जो आपकी तीर की नोट होती है ना ऐसे, अरे तो बच्चों तीर की नोट के बारे में मैंने आपको पहले ही भी बताया था, इसकी लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात एक होता है। बताओ इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तीन अनुपात एक। मतलब अगर ये एक एम एम चौड़ी है तो बताइए तीन एम एम क्या हो जाएगी? लंबी हो जाएगी। तो ये ड्राइंग का क्वेश्चन था और ध्यान रखना इसमें लंबाई पूछी जा रही थी, तो बताइए किसके साथ जाना चाहिए? तीन एम एम के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। क्लियर है भाई? एक बार कमेंट करके बताओ क्लियर है? चलो आगे बढ़िए। ये लीजिए बच्चों, ये भी तुम्हारा ड्राइंग का क्वेश्चन है, इसमें पेपर साइज पूछा गया है। सर आपसे बात करनी थी, आ, बिट्टू मंडल, मैंने अभी जो जो नंबर दिया आप किसी भी नंबर पर फोन कीजिए, मेरे से बात हो जाएगी, है ना। थोड़ा मुझे पहले ये बताओ, आपको जो दिखाई दे रहा है वो क्लियर दिखाई दे रहा है? ऐसा तो नहीं कि रोशनी ज्यादा है? मुझे एक बार पहले कमेंट करके बता दो, रोशनी क्लियर है? ऐसा तो नहीं लाइट थोड़ा ज्यादा है? इन्होंने बोला है कि बताइए दो सौ दस और दो सौ संतानवे ये किस आकार का साइज है। बच्चों जब भी कभी आकार का साइज पूछा जाए तो डायरेक्ट कभी रटना नहीं है, आप पहला आकार याद कर लो आठ सौ इकतालीस गुणे ग्यारह सौ नवासी, ये हमारा ए नॉट होता है। ए नॉट होता है आठ सौ इकतालीस गुणे ग्यारह सौ नवासी। तो बच्चों ए वन क्या हो जाएगा, ग्यारह सौ नवासी का बड़ी वाली संख्या का आधा करके पहले लिख दीजिए, तो पांच सौ चौवालीस, पांच सौ चौरानवे और आठ सौ इकतालीस को वैसे ही रहने दीजिए, ये ए वन होता है, है ना। और बच्चों अगर मैं ए टू की बात करता हूं, ए टू कितना होता है तो आठ सौ, अब बड़ी वाली संख्या आठ सौ इकतालीस है तो आठ सौ इकतालीस का आधा चार सौ बीस, पांच सौ चौरानवे उसी तरह से, सुनना है ना, है ना। अब एक बात बताओ, अगर मैं आपसे पूछूं ए थ्री कितना होगा तो पांच सौ चौरानवे का आधा दो सौ संतानवे और चार सौ बीस उसी तरह से। क्या ऐसा कोई मिला? नहीं, अभी नहीं मिला। फिर ए फोर कितना होगा तो ए फोर का मतलब होगा चार सौ बीस का आधा दो सौ दस और दो सौ संतानवे उसी तरह से, है ना। तो दो सौ दस, दो सौ संतानवे, ये बताइए कौन सा साइज है? कह देना ये साइज मुझे मिला है ए फोर। ये याद करने का बच्चा तरीका होता है। हाँ हाँ। अच्छा ए फाइव, ए फाइव कितना होगा? आप ऐसे चल सकते हैं। प्रणाम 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 भैया, मुझे लगता है रोशनी थोड़ी सी ज्यादा है, है ना। चलो अगले वाले क्वेश्चन की ओर बढ़िए और जल्दी मुझे बताइए इस सवाल का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए। पढ़िए भाई जल्दी से।
ट्राई मारिए, सारे के सारे हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपको चीजें एकदम क्लियर कट पता हो, है ना। बताइए, सवाल लिखा हुआ है, ये, ए, ये सवाल है हीट एंड टेम्परेचर का। प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है। तो बच्चों प्रश्न है कि 90 सेंटीग्रेड तापमान वाले आधा लीटर पानी, है ना, मतलब 90 डिग्री सेंटीग्रेड के बताइए आधा लीटर पानी है, आधा लीटर पानी को आप एक बटे दो लिख लीजिए। फिर बोला जा रहा है 10 डिग्री सेंटीग्रेड के साढ़े तीन लीटर पानी है और साढ़े तीन लीटर पानी को आप तीन बटे दो लिख लीजिए, साढ़े तीन, अच्छा सॉरी, साढ़े तीन को तीन बटे दो थोड़ी ना लिखा जाएगा, सात बटे दो लिखा जाएगा, सात बटे दो, साढ़े तीन मिलाया गया है, उसमें की कोई हानि ना हो तो अंतिम संतुलन तापमान बताओ, है ना। तो मेरे भाई आप ये बताओ, अगर इन दोनों को आपस में मिलाएँगे तो मिक्सचर का जो बीच का टेम्परेचर आएगा यानी टी आएगा, उस टी का मान आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए संतुलन टेम्परेचर कितना होगा, है ना। तो बच्चों ऐसे सवालों में क्या करते हैं आप लोग, दी रे हीट बराबर ली रे हीट। तो गर्म पानी, ये गर्म पानी है और ये कैसा पानी है सर, ये ठंडा पानी है। तो गर्म पानी हीट देगा और ठंडा पानी हीट लेगा। तो बच्चों दी रे हीट बराबर ली रे हीट के लिए M one C one delta T one बराबर M two C two delta T two. बचपन से यही वाला फॉर्मूला तो इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं, बताइए। राम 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 राम, है ना। एम वन कितना है, आधा लीटर, दोनों पानी है, विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा कैंसिल हो जाएगा सी वन सी वन, और डेल्टा टी वन ये हो जाएगा 90 में से टी को घटाना पड़ेगा क्योंकि बड़े वाले टेम्परेचर में से छोटा वाला घटाना होगा। और एम टू की बात करते हैं तो एम टू है साढ़े तीन, साढ़े तीन का मतलब सात बटे दो। जब इसका डेल्टा टी टू निकालोगे तो सात टी में से दस को घटाना होगा, ठीक है। आप मुझे बताओ इसका आंसर निकाल लोगे तो आप कहना कि सर बड़ा आसान है, दो से दो कैंसिल कर दीजिए सबसे पहले तो 90 माइनस टी इधर ही साइड रहेगा, ये हो जाएगा सेवेंटी माइनस सत्तर, सुनना है ना सब लोग। ये उधर जाएगा तो बताइए कितना हो जाएगा सर, एट टी और नौ सात सोलह, तो टी बराबर बताइए मिक्सचर का फाइनल टेम्परेचर हो जाएगा 20 डिग्री सेंटीग्रेड। ये तुम्हारा मिक्सचर का फाइनल टेम्परेचर है 20। गुरुजी आपका लाइव वीडियो अपने रेलवे ग्रुप में शेयर कर सकते हैं? अरे क्यों नहीं शेयर करते बच्चा, आराम से शेयर कर सकते हैं। आप मेरे वीडियो पर वीडियो भी बना सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप कोई यूट्यूब चैनल से हैं, आपको कहीं पर, अ, रेलवे ग्रुप में शेयर करना हो या फिर इस पे वीडियो बनाना हो या कट करके डालना हो तो उसकी कोई परमिशन है, पूरी परमिशन है, किसी तरह का कोई वो नहीं है ना। चलो सवाल समझ में आ रहे हैं ना सबको? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए। चलिए ट्राई मारिए जरा चौथा नंबर सवाल।
सर मेरे सेट में छप्पन आ रहा है, छप्पन काफी अच्छा स्कोर है, है ना। पिछली बार तो काफी कम मेरिट रही थी, लेकिन छप्पन भी बहुत अच्छा स्कोर है, थोड़ा और बढ़ाइए। चलिए बताइए, पांच हजार किलोग्राम द्रव्यमान के एक ट्रक को पांच मीटर पर सेकेंड से पच्चीस मीटर पर सेकेंड से पैंतीस मीटर पर सेकेंड तक त्वरित किया जाना है। गतिज ऊर्जा में होने वाले परिवर्तन को बताइए। थोड़ा एक बार सेशन को और शेयर करो भाई, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया फटाक से जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए। पहले गतिज ऊर्जा में होने वाला परिवर्तन बताना है मेगा जूल में। बच्चों गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकालना है तो आपको फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा half M delta V square, है ना। चलो द्रव्यमान की वैल्यू बताइए कितनी है, तो कहा जाएगा द्रव्यमान की वैल्यू बच्चा कितनी है, तो द्रव्यमान की वैल्यू है पांच हजार। ये देखिए, अब प्रश्न ये है कि पांच हजार के बाद आपका क्या होने वाला है, पैंतीस और पच्चीस। तो यहां पता क्या होगा सर, यहां पर हो जाएगा पैंतीस का स्क्वायर माइनस पच्चीस का स्क्वायर। सुन रहा है ना, लेकिन ये आंसर आपसे मेगा जूल में पूछ रहा भैया, मेगा जूल में, इसलिए कंफ्यूजन मत करना। चलो तो एक बटे दो गुणे पांच हजार, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, है ना। बच्चों इसको ना हम लोग ऐसा सेट करते हैं कि हमारा सॉल्व हो जाए क्वेश्चन। पैंतीस और पच्चीस एक बार जोड़ दीजिए, एक बार घटा दीजिए, घटाने से दस मिलेगा और जोड़ने से बच्चा मिल जाएगा साठ। सुन रहे ना। चलो देखिए, तो तीन जीरो, अब देखो छह पंचे तीस, छह पंचे तीस और तीस बटे दो पंद्रह, पंद्रह के साथ हमारे कितने जीरो लगाने पड़ेंगे सर, पंद्रह के साथ लगाने पड़ेंगे पांच जीरो। बताइए, तो इतना आंसर जाएगा वाला है जूल में, लेकिन इन्होंने आंसर पूछा है मेगा जूल में, तो हमें दस की पावर छह हटाना पड़ेगा, तो दस की पावर छह यानी दस की पावर डेढ़ गुणे दस की पावर छह जूल भी कर सकते हैं इसको। और जैसे ही दस की पावर छह आप हटाओगे बच्चा, तो ये आंसर जाएगा सर डेढ़ मेगा जूल के साथ। हाँ, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाने वाला है। क्लियर है भाई सबको? हाँ, हाँ, क्या बात है। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। ये लीजिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, पढ़िए समझिए और फटाफट जल्दी से मुझे आंसर दीजिए। प्रिया, सत्येंद्र, सुभाष, उज्जवल, संदीप, उमंग, रजनीकांत है, क्या बात है, रोशन, बताइए। एक धातु की छड़ का प्रतिरोध इसके अलावा सभी पर निर्भर करता है। आप बताइए प्रतिरोध किसके अलावा, इनमें से किसके अलावा सभी पर निर्भर करता है। फॉर्मूला याद नहीं याद है मुझे बताइए पहले। तो कहना रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है रो इंटू एल बटे ए। बच्चे यहां रो होता है प्रतिरोधकता, लंबाई, एरिया, है ना। तो मेरे भाई लंबाई पे भी निर्भर करेगा, प्रतिरोधकता पे भी निर्भर करेगा। और याद रखना रो का मान या रेजिस्टेंस का मान बच्चा वो तापमान पे भी निर्भर करता है। मैंने एक बार नहीं कई कई बार बताया है। धातुओं के केस में क्या होता है कि जब भी कभी हम लोग तापमान बढ़ाते हैं तो बच्चों टेम्परेचर बढ़ाने से उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है, याद है कि नहीं याद है? लेकिन घनत्व पर प्रतिरोध का मान निर्भर नहीं करता, ठीक है, तो डेंसिटी पर निर्भर नहीं करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, सी वाले उत्तर के साथ जाएगा। ये लीजिए आ गया भैया, ये है रियलिटी। मैं आपको बता दूं ये है रियलिटी। मैं देखता हूं कि यूट्यूब पे बहुत सारे लोग बीएससीडी की क्लास लेते हैं, लेकिन मुझे आज तक नहीं समझ में आया वो लोग ऐसे सवाल क्यों नहीं लेके आते। बच्चों ऐसे सवाल क्यों नहीं लाते, जबकि आप सब लोगों को पता है कि ये हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, और हम लोग देखिए बीएससीडी की क्लास पढ़ते चले जाते हैं, लेकिन जब इस तरह के सवालों की बात आती है तो हम लोग इस तरह के सवाल कभी लेते ही नहीं आते। मैं देखता हूं कई बार यूट्यूब चैनल और भी, लेकिन ये रियलिटी है और यही हमारे एग्जाम की नीड है। जिसने इसको लगाना सीख लिया भाई, आसान तो सब लगा लेते यार। चलो ट्राई मारते हैं कैसे लगेगा, और आसान होता है, कठिन बिल्कुल नहीं होता। आप ये मत सोचो कि बहुत कठिन है। इन्होंने बोला है कि 30 ग्राम और 15 ग्राम के दो बच्चे सीसा झूले के एक तरफ है। देखो मान लीजिए आपके सामने ये सीसा झूला है बच्चों, सीसा झूला कुछ इस तरीके से होता है, एक तरफ का हिस्सा इधर, एक तरफ का हिस्सा इधर, ठीक है। 30 किलोग्राम 15 किलोग्राम के दो बच्चे आलंब से 1 मीटर और 1.2 मीटर, मतलब एक बच्चा है 30 किलोग्राम और दूसरा बच्चा बताइए कितने किलोग्राम का है सर, दूसरा किलो बच्चा है 15 किलोग्राम का, है ना। तो दो बच्चे आलंब के एक ही ओर है, इनकी दूरी कितनी है, तो कहा जा रहा है कि एक की दूरी है बच्चा 1 मीटर और दूसरे बच्चा यानी 15 किलोग्राम वाले बच्चे की दूरी है 1.2 मीटर। ऐसे है, सुन रहे हैं ना सब लोग, ठीक है। अब देखिए क्या बोला जा रहा है, फिर बोला जा रहा है एम किलोग्राम का एक लड़का झूले के दूसरी ओर, बच्चा दूसरी ओर, इसको बैलेंस करने के लिए इस तरफ एक एम किलोग्राम का बच्चा लटकाया गया, कैपिटल एम किलोग्राम का, और आलंब से बताइए कितने मीटर की दूरी पर बैठा है, 1.2 मीटर, यानी एम किलोग्राम का बच्चा जो है वो आलंब से कितने मीटर की दूरी पर है, 1.2 मीटर की दूरी पर। ऐसे तो बोला क्या जा रहा है, इन्होंने बोला है कि संतुलन की अवस्था में बताइए कैपिटल एम का मान कितना होना चाहिए, डेट मींस ये मान आपको पूछ रहा है, ठीक है। <laughs> चलो तो लगाया जाए, कैसे लगाते बच्चा, इसमें कुछ नहीं करना होता बच्चा, मूवमेंट बराबर करना होता है, मूवमेंट इक्वल करना होता है। मूवमेंट अगर मैं घूर्ण की बात करता हूं या फिर आघूर्ण की बात करता हूं तो याद रखना आघूर्ण का फॉर्मूला होता है बल इंटू सर बल इंटू आलंब से दूरी, और हमें आघूर्ण को ही बराबर करना है। सवाल यहां से सॉल्व हो जाएगा। देखो कैसे, 30 किलोग्राम कितना आघूर्ण देगा, तो कह देना 30 किलोग्राम की दूरी है 1 मीटर, सुनना है ना सब लोग। 15 किलोग्राम कितना आघूर्ण देगा, तो 15 किलोग्राम की दूरी है 1.2 मीटर।
और इनकी डायरेक्शन इस तरह से होगी क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज वाली डायरेक्शन इस तरफ लिख ली और एंटी क्लॉकवाइज वाली डायरेक्शन जो इस तरफ होगा उनकी डायरेक्शन इस तरफ लिख ली। तो यहां पर बताइए ये क्या है सर, ये एम किलोग्राम है और कितने मीटर की दूरी है, 1.2 मीटर की दूरी है। हमने इनको बराबर कर दिया बस। सर 5 जुलाई का पीडीएफ नहीं डाला है, ठीक है मैं डाल दूंगा, है ना। सर ये वाला क्वेश्चन आपने पेड बैच में कराया? हाँ बिल्कुल भाई, ए, लीवर वाले चैप्टर में एक ए, वो है मीटर स्केल करके, तो लीवर वाले चैप्टर में मीटर स्केल मैंने पढ़ाया और मीटर स्केल में इस तरह के मैंने 10 सवाल सॉल्व कराए। चलो तो आप मुझे बताइए इसका उत्तर किसके साथ जाने वाला है? तो कहना बड़ा आसान है सर, आप 1.2 का डिवाइड करा दो, तो जैसे ही मैं या 1.2 का डिवाइड नहीं कराना तो एक काम करिए इसको इधर सॉल्व करा लीजिए। तो ये 30 और ये 15 और 12 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 18, है ना, तो 18 और 30 कितना हो जाएगा 48। ये देखो तो m बराबर बारह चौको अड़तालीस, यानी m बराबर हो जाएगा 40 केजी। बारह चौको अड़तालीस, m बराबर 40 केजी हो जाएगा। ये सवाल का सही उत्तर होगा। पिछली बार 5 शिफ्टों में ऐसे सवाल पूछे गए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आप लोग पहले मुझे एक बार थम्स अप करके बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे, आज के बाद ऐसा कोई सवाल आएगा तो मेरे क्लास के बच्चों से ये सवाल सॉल्व होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जल्दी बताइए, सातवें का उत्तर दीजिए और बताइए सातवें का करेक्ट आंसर किसके साथ जाना चाहिए। पढ़िए। हाँ क्या बात है उज्जवल विक्रांत, आप देखिए बहुत सारे बच्चे ने सटीक आंसर दिया था, मैं तारीफ करूंगा उन बच्चों की, है ना, क्योंकि ए, ए, मैंने एक चीज देखी थी कि मैंने क्वेश्चन का सोल्यूशन भी नहीं दे रहा था और ज्यादातर बच्चे 40 40 40 40 चिल्ला रहे थे, तो आंसर आ चुका था। इन्होंने बोला है कि कौन सी फंडामेंटल यूनिट नहीं है, आंसर दीजिए कौन सी फंडामेंटल यूनिट नहीं है। तो बच्चों फंडामेंटल यूनिट होती है 7, और 7 फंडामेंटल यूनिट में से कैंडला, मोल, एम्पियर, उसके अलावा कह सकते हो समय, द्रव्यमान, लंबाई, ये सब होती है, लेकिन रेडियन फंडामेंटल यूनिट में नहीं आता। ध्यान रखना, रेडियन फंडामेंटल यूनिट थोड़ी ना है बच्चों। फंडामेंटल यूनिट के साथ साथ एक और राशि भी होती है जिनको हम बोलते हैं पूरक राशि, है ना। देखो पूरक राशि कॉम्प्लीमेंट्री यूनिट, उनकी संख्या होती है 2, एंगल और सॉलिड एंगल। और बच्चों दूसरा होता है मूल राशि। आपको पता है मूल राशि की संख्या कितनी होती है? तो कह देना मूल राशि की संख्या होती है 7 टोटल। इनमें डिफरेंस पता ही नहीं पता आप लोगों को, डिफरेंस जानना बड़े जरूरी है। देखो पूरक राशि और मूल राशि में क्या डिफरेंस है मैं बताता हूं। देखो पहले तो मात्रक की बात करते हैं, इनमें से किसके पास मात्रक होता है और इनमें से किसके पास मात्रक नहीं होता। सेम तरीके से इनमें से किसके पास विमा होती है, किसके पास विमा नहीं होती, ये डिफरेंस है इसके बीच में। हाँ देखिए थोड़ा एक बार सेशन को और शेयर करो भाई, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया फटाक से जल्दी से एक बार शेयर कर दो ताकि हम लोग हंड्रेड प्लस पहुंच जाए। और जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये सब सेट सॉल्व करना बस की बात नहीं है किसी की। इसमें कंप्यूटर भी आ रहा है, इसमें ड्राइंग भी आ रहा है, समझ रहा है ना, इसमें एनवायरमेंट भी आ रहा है, सब कुछ तो आ रहा है। चलिए तो बच्चों मूल राशि में क्या होता है, मूल राशि में मात्रक भी होता है, विमा भी होती है, दोनों चीजें होती है। लेकिन पूरक राशि में मात्रक तो होता है लेकिन विमा नहीं होती। जैसे कि कोण, कोण का मात्रक होता है रेडियन, लेकिन एंगल की कोई विमा नहीं होती मेरे भाई, समझ रहे बात को, ठीक है। तो ये हमारे पास कह सकते हो इसका मेन पॉइंट है। चलो अगला सवाल बताइए। हाँ हाँ राजन कुमार, जो मैंने शुरुआत में नंबर दिया था आप उस नंबर पे कॉल कर लो, है मैडम से बात कर लो, डिस्काउंट मिल जाएगा। अधिक वाली वस्तु का जड़त्व अधिक होगा, इनमें से किस वस्तु का जड़त्व अधिक होगा, किसका क्या चीज अधिक कर जाए जिससे कि उसका जड़त्व अधिक हो जाए। आठवां सवाल है बच्चा, एक बात मुझे बताइए, मैंने आपको हमेशा पढ़ाया है कि जड़त्व का मतलब इनर्शिया और इनर्शिया का मतलब होता है बच्चा द्रव्यमान। जिस भी वस्तु का द्रव्यमान ज्यादा होता है हम कहते हैं कि उसका जड़त्व ज्यादा है। अरे बोलो, कहते ही नहीं कहते। तो आप मुझे बताइए कि अधिक जड़त्व का क्या अधिक होगा, तो कह देना अधिक जड़त्व का द्रव्यमान अधिक होगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ। समझ में आया ना? बाकी आपको वो सब पता है कि जड़त्व का नियम न्यूटन का पहला नियम होता है, वो सब चीजें हम लोग अपनी क्लास में डिस्कस करते हैं। लेकिन हम लोग तो वो सवालों पे ज्यादा ध्यान देने वाले हैं जिस पर समय थोड़ा ज्यादा लगने वाला है। बच्चों कंप्लीट मैथ का एक ऐसा बैच जो आपकी पूरी की पूरी मैथ तैयार करेगा सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में। माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अनुराग सर का कंप्लीट मैथ लेने के लिए आपको डिस्काउंट पाने के लिए योगी टेन कूपन कोड इस्तेमाल करना है, है ना, या फिर जो नंबर लिखा होता है टीम का आप उस नंबर पे भी फोन कर सकते हैं। चलो अगला सवाल देखिए, बताइए। हाँ हाँ आज ही ऐप पे क्लास किए थे सर, अच्छा ठीक है, बताइए ये वाला सवाल सबसे ज्यादा confusing question, most confusing question. Railway ने पुरानी वाली नौ शिफ्टों में से कम से कम पांच शिफ्ट में ये क्वेश्चन डाल रखा है, और बच्चा ये क्वेश्चन तो एक एक शिफ्ट में दो दो बार भी आया है, और ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग सवाल है, आता हुआ सवाल गलत कर देता है। हाँ हाँ देखो मैं बताऊं, सबसे पहले आप लोग चीजों को समझो। देखो एक टर्म होता है ऊष्माधारिता, जिसको हम बोलते हैं हीट कैपेसिटी। अगर मैं पूछूं तो इसका इंग्लिश में नाम क्या है, तो कह देना इसका नाम होता है हिंदी इंग्लिश में हीट कैपेसिटी। सुनना है ना सब लोग। और बच्चों एक टर्म होता है विशिष्ट ऊष्माधारिता, एक टर्म होता है विशिष्ट ऊष्माधारिता।
और विशिष्ट ऊष्माधारिता तो अगर कोई पूछे कि बताइए इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो बच्चों इसको बोला जाता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो ये दो टर्म होते हैं और दोनों टर्म रेलवे बहुत पूछता है बच्चा और हमेशा कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है। ठीक है, सुनो बड़े ध्यान से कायदे में साथ। बच्चों अगर मैं आपसे कहता हूं कि ऊष्माधारिता क्या है, तो ऊष्माधारिता का मतलब होता है ऊपर ऊष्मा रखिए और नीचे टेम्परेचर रखिए, ये है ऊष्माधारिता। और जब विशिष्ट ऊष्माधारिता की बात करेगा तो विशिष्ट ऊष्माधारिता का मतलब होता है ऊपर हीट रखिए, नीचे द्रव्यमान m के साथ डेल्टा टी होना चाहिए, ये होती है विशिष्ट ऊष्माधारिता। सुन रहे नहीं सुन रहे? कई बार मात्रक में भी कंफ्यूजन होती है बच्चों। ऊष्माधारिता का मात्रक होता है जूल प्रति केल्विन, है ना। अब विशिष्ट ऊष्माधारिता का मात्रक होता है बच्चा जूल प्रति किलोग्राम केल्विन। अब आंसर सब लोग देना चाहोगे बच्चा? इन्होंने क्या बोला है, लास्ट वाली लाइन सुनिए, इन्होंने बोला है ऊष्माधारिता। तो बच्चों अगर इन्होंने सिर्फ ऊष्माधारिता पूछी है तो ऊष्माधारिता के लिए ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना, ये वाला, है ना। हीट ऊपर, तो हीट है 2000 जूल और कितने टेम्परेचर की वृद्धि हो रही है 8, 8 की वृद्धि हो रही है तो 2000 बटे आठ, तो 2000 बटे आठ कितना हो जाएगा सर, 2000 बटे आठ ढाई सौ आ जाएगा जूल पर केल्विन। ये सवाल का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है ना? अच्छा, कुछ लोगों ने जैसे अंकित कुमार यादव ने ए आंसर दिया, पता है अंकित कुमार यादव ने क्या किया होगा? अंकित कुमार यादव ने ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल किया होगा। अंकित कुमार यादव ने किया है 2000 ऊपर किया है और द्रव्यमान 200 ग्राम है, 200 ग्राम को नीचे रखा 0.2 और 8 भी नीचे रखा, अरे तो इसको सॉल्व करने से बताइए क्या आंसर आ जाएगा? तो इसको सॉल्व करने से लगभग 1250 के आसपास आ जाएगा, तो उसने 1.2 लगा दिया। नहीं तो ये नहीं पूछा है, इसने पूछा था ये, सुनना है ना सब लोग, कंफ्यूजन नहीं है, होनी चाहिए। अच्छा मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, देखो मैं टीचर हूं यार, अब मेरा काम यह है कि आपके मन से छोटे छोटा डाउट दूर करना। अगर मैं नहीं कर पाया तो मेरे टीचर होने ना होने का कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा कंफ्यूजन ये है कि सर यहां पर टेम्परेचर था सेंटीग्रेड में 8, और जब तुमने 8 को रखा अब मात्रा बना दिया जूल पर केल्विन में, सुनना बात को, तो बच्चों के मन में यह आ सकता है कि सर सेंटीग्रेड में टेम्परेचर था, तुमने 8 ही रखा और जूल पर केल्विन कह दिया। अरे सर जब जूल पर केल्विन करना था तो 8 प्लस दो सौ तिहत्तर आपने क्यों नहीं किया? जब जूल पर केल्विन करना था तो यहां 8 प्लस दो सौ तिहत्तर क्यों नहीं किया? हाँ, हाँ, किसी के पास इसका जवाब है कि अगर मात्रा जूल पर केल्विन करना था तो आपने यहां पर 8 प्लस दो सौ तिहत्तर यानी केल्विन में क्यों नहीं बनाया?
तो बच्चों इसका सही आंसर यह है कि जब भी कभी टेम्परेचर में वृद्धि की बात करेगा, टेम्परेचर में वृद्धि की बात करेगा, तो बच्चा वृद्धि चाहे सेंटीग्रेड में हो और चाहे वृद्धि केल्विन में हो, हमेशा जो है बराबर होती है। तो बात वृद्धि की हो रही है और वृद्धि हमेशा दोनों में बराबर होती है, हमेशा बराबर होती है। जैसे कि आप, हाँ बिल्कुल बिल्कुल विश्वनाथ चौहान, तुमने एकदम सटीक कहा, वृद्धि की बात हो रही है और वृद्धि हमेशा दोनों बराबर होती है। जैसे कि जैसे कि देखो, मान लो टेम्परेचर है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड और सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, वृद्धि कितने की हुई? तो वृद्धि हुई सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड की। लेकिन अगर यही मान मैं केल्विन में निकाल के पूछता तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का मतलब होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन और सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड का मतलब होता है तीन सौ केल्विन। बच्चों अगर मैं इसमें भी वृद्धि की बात करता तो तीन सौ माइनस दो सौ तिहत्तर सत्ताईस केल्विन ही आता। तो वृद्धि, इस बात को याद रखना, वृद्धि हमेशा सेंटीग्रेड और केल्विन में बराबर होती है, इसीलिए हमने जो है केल्विन में ही कर सकते हैं। अब यहीं से देखो एक डाउट आता है बच्चों के मन में, डाउट ये आता है बच्चा, जहां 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 वृद्धि हो, जैसे कि बहुत सारी जगह पे वृद्धि आती है, डेल्टा क्यू बराबर एम सी डेल्टा टी, तो जहां जहां डेल्टा टी आ जाए वहां पर टेम्परेचर को चाहे सेंटीग्रेड में रखो चाहे केल्विन में रखो, आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चा। लेकिन जहां कहीं सिंगल टी आ जाए, वृद्धि नहीं सिंगल टी, वहां पर हमेशा ध्यान रखना आपको किसमें रखना होता है, केल्विन में रखना होता है। जहां पर सिंगल टी आ जाए वहां पर किसमें रखना होता है, केल्विन में। और जहां डेल्टा टी आ जाए फिर चाहे सर सेंटीग्रेड रखो चाहे केल्विन रखो, आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलो अगले वाले सवाल, ये सवाल देखो, ये सवाल तो भैया रेलवे का फेवरेट क्वेश्चन है। हाँ मतलब इसमें ना रेलवे आपसे ये जानना चाहता है कि आपको इलेक्ट्रिसिटी के सारे फॉर्मूले आते हैं कि नहीं आते, ये जानना चाहता है। क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन प्रतिरोध आर, चालकता सिग्मा, लंबाई एल, धातु आर, इनके बीच में सही संबंध है। और ऐसे सवाल ना हमें हमेशा धोखा देते हैं बच्चों। इसके लिए ना आपको एक पहले फॉर्मूला याद होना चाहिए, आर बराबर होता है रो इंटू एल बटे ए। ओके, सब कुछ तो सही है, सब कुछ सही है, लेकिन इन्होंने जो चालकता को बीच में घुसेड़ दिया, इसको हमें थोड़ा समझना पड़ेगा बच्चा। तो यहां से आपको एक बात पता होना चाहिए, चालकता जो होती है वो प्रतिरोधकता के उल्टी होती है, है ना। जो चालकता होती है सर वो प्रतिरोधकता के यानी रो के उल्टी होती है। तो मेरे भाई बताओ जरा जल्दी से, तो हम लोग अगर इसको रो को वन अपॉन सिग्मा कर दे इंटू एल बटे ए कर दे, तो क्या हम लोग इस फॉर्मूले को लिख सकते हैं, आर सिग्मा ए बराबर एल। देख लो, आर सिग्मा ए बराबर एल, ये देखिए ऑप्शन नंबर सी।
और मैं बधाई देता हूं आप सब लोगों को, आप सब के सब लोग बधाई के हकदार है। ज्यादातर बच्चों ने इसका सही आंसर सी दिया, बस कुछ लोग इसका आंसर ए दे रहे थे, और ए इसलिए दे रहे थे क्योंकि उन्होंने रो को ही सिग्मा बना दिया। रो को सिग्मा नहीं बनाना है, रो को सिग्मा नहीं बनाना है, ध्यान रखना, फॉर्मूला एकदम कंट्रास्ट होना चाहिए। देखो मैं आपको बता दूं, नॉलेज हमेशा आपकी सही डायरेक्शन और सही कॉन्सेप्ट के साथ होनी चाहिए। बच्चों अगर गलत कॉन्सेप्ट के साथ हुई तो आपका सिलेक्शन तो छोड़ ही दीजिए, जो आपका स्कोर बनेगा ना वो भी इतना ज्यादा निगेटिव में आ जाएगा और आप डिप्रेशन में चले जा सकते हो। तो मैं बताऊं, आधा अधूरा ज्ञान ना जहर के समान होता है और गलत ज्ञान भी जहर के समान होता है। इसलिए आपको सही ज्ञान इकट्ठा करना चाहिए, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्या उसका सही आंसर होना चाहिए। जब तक आपको ये क्लियर नहीं हो जाता बच्चा, तब तक थोड़ी सी दिक्कत रहेगी यार, है कि नहीं। चलो ये वाला सवाल देखिए, कितना प्यारा सवाल है। अब इसमें भी देखिए लोगों को लगेगा कि बड़े आसानी से सॉल्व हो जा रहा है, आसानी से नहीं हो रहा ये वाला सवाल। लाख आपको पता हो कि चंद्रमा पे वन बाई सिक्स हो जाता है, फिर भी नहीं हो पाएगा। सुनो ध्यान से क्या बोला जा रहा है। चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी का देखो वन बाई सिक्स है, सबको पता है। यदि पृथ्वी पर भार कितना है, नब्बे किलोग्राम फोर्स। देखो इन्होंने बोला है कि हम किसी आदमी का पृथ्वी में जो भार बोला जा रहा है वो बोला जा रहा है नब्बे किलोग्राम फोर्स ना। तो बोला जा रहा है कि बताइए चंद्रमा पे उस व्यक्ति का भार कितना होगा, चंद्रमा में उस व्यक्ति का भार कितना होगा, यह प्रश्न है। मतलब एकदम आसान सवाल है, लेकिन अगर आपके पास ज्ञान नहीं है किलोग्राम फोर्स का, नहीं लगा पाओगे। अब देखिए कैसे लगाया जाएगा। अब यहां पर आप लोगों को एकदम क्लियर कट पता होना चाहिए कि एक किलोग्राम फोर्स का मतलब होता है 9.81 न्यूटन, है ना। अब 9.81 कह दीजिए या फिर आप 10 भी कहोगे तब भी मैं बात को मान लूंगा। तो एक किलोग्राम फोर्स में 10 न्यूटन या 9.81 न्यूटन होता है, सबको क्लियर है। तो बच्चा किलोग्राम फोर्स को पहले आप 10 से मल्टीप्लाई करा के बना लीजिए जल्दी से न्यूटन। ये देखो हमने 900 न्यूटन बना लिया। अब इसके बाद क्या बोला जा रहा है, चंद्रमा पे भार। बच्चों चंद्रमा पे जो भी भार होता है वो पृथ्वी के भार का एक बटे छह होता है। चंद्रमा पे आने वाला भार पृथ्वी के भार का एक बटे छह, तो नौ सौ बटे छह करना होगा, है कि नहीं। और नौ सौ बटे छह, अब आप कह सकते हैं कि उत्तर जो जाने वाला है वो 150 न्यूटन के साथ जाएगा। समझ में आया नहीं आया? आहो क्या बात है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का एक्यूरेट आंसर होना चाहिए। चलो ये लीजिए। अरे भाई ऊष्मा वाला चैप्टर तो पिछली बार रेलवे वालों ने इतना भयंकर तरीके से पूछ लिया। मैं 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 चाहूंगा याली सीरीज खत्म होने के बाद मैं कम से कम एक दिन तीन घंटे सिर्फ ऊष्मा ऊष्मा के सवाल सॉल्व कराऊंगा, ताकि ऊष्मा ना तुम्हारे माइंड में घुस जाए, है कि नहीं। चलो देखिए सवाल क्या है, 500 ग्राम द्रव्यमान के धातु के टुकड़े का ऊष्मीय धारिता, विशिष्ट ऊष्मीय धारिता, मतलब सी तुम्हें ज्ञात करना है।
दस किलो जूल की ऊष्मा अवशोषित करने पर इसका तापमान 80 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है। तो बताइए सी का मान कितना होना चाहिए। लेकिन सी का मात्रक भी एक बार गौर से कर लेना। सी जो पूछ रहा है ना तुमसे, वो पूछ रहा है जूल प्रति ग्राम केल्विन में। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपने इसको नहीं ध्यान दिया तब भी सवाल गलत हो जाएगा, है ना। तो मेरे भाई याद करो, डेल्टा क्यू बराबर फॉर्मूला होता है एम सी डेल्टा टी। सुनना ध्यान से, बताइए कितनी हीट दी जा रही है, दस किलो जूल, लेकिन आंसर तो जूल में पूछ रहा है, तो दस किलो जूल को आपको बनाना पड़ेगा दस हजार। अब देखो द्रव्यमान कितना दिया गया था सर, द्रव्यमान था पांच सौ ग्राम, हाँ पांच सौ ग्राम था, तो ये भी तो ग्राम में है, तो इसका मतलब द्रव्यमान को आपको पांच सौ ग्राम ही रखना पड़ेगा। विशिष्ट ऊष्मा सी पूछ रहा है और डेल्टा टी का मान देखो अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड, तो अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड है तो यहां अस्सी रख दो, ये देखो, ठीक है। चलो तो आप मुझे बताइए यहां से सॉल्व करने से क्या आंसर जाएगा, तो कह देना ये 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 तीन जीरो तीन जीरो कट गया, आठ पंच चालीस, यानी सी का मान हो जाएगा दस बटे चालीस, और दस बटे चालीस का मतलब होता है बच्चा जीरो पॉइंट टू फाइव, और जो आपने मात्रक बताया उसी मात्रक में आएगा हंड्रेड वन परसेंट। हाँ हाँ ठीक है ना। चलो आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं। ये लीजिए बाइनरी टू डेसिमल, ये IT literacy का क्वेश्चन है, पता ही नहीं पता सबको। बोला जा रहा है कि मेरे पास एक बाइनरी संख्या है, आप इसको सर डेसिमल संख्या में बना दो। थोड़ा एक बार वीडियो को और शेयर करो भाई, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया फटाक से जल्दी से एक बार शेयर कर दो, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया एक बार लाइक कर दीजिए। मतलब मैं ये नहीं कहता हूं कि आप लाइक शेयर करो, अगर आपका दिल करे, अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ आपने कुछ सीखा मुझसे, तो आप जो है ऐसा काम कर सकते हो, वरना कोई जबरदस्ती नहीं है, है? चलो देखो बाइनरी संख्या को दशमलव संख्या में बदलना है बच्चा, और ये देखो क्या बाइनरी संख्या लिखी हुई है, वन वन जीरो, फिर आगे है वन वन जीरो, और फिर आगे है वन जीरो वन। ये देखिए सही लिखा है मैंने, ग्यारह सौ एक, एक सौ एक, जीरो एट। बच्चों जब भी कभी किसी भी, किसी भी आप बाइनरी संख्या को देख लो और तुमसे कहा जाए डेसिमल बदलो, कुछ नहीं करना है डेसिमल बदलने। वैसे मैंने एक लेक्चर यूट्यूब पे लिया था जिसमें मैंने पूरा पढ़ा दिया था ये चीज, है ना, और एप्लीकेशन पे भी मैंने इसको बहुत खतरनाक तरीके से बताया। देखो कुछ नहीं करना होता, बस सभी में एक से शुरुआत करते हुए दो, चार, आठ, सोलह, फिर बत्तीस, बत्तीस के बाद चौसठ, चौसठ के बाद एक सौ अट्ठाईस, हम लोग डबल करते चले आ रहे हैं, और एक सौ अट्ठाईस के बाद दो सौ छप्पन, बस इनका मल्टीप्लाई करके उठा के जोड़ना होता है बस। ओके, तो दो की पावर जीरो, दो की पावर एक, दो, दो की पावर तीन, दो की पावर चार, ऐसे, है ना, या फिर एक दो चार आठ सोलह, जो आपकी मर्जी करे यार। तो मेरे भाई जीरो के साथ मल्टीप्लाई करने से तो कुछ नहीं मिलेगा, ये देखो, तो बचा हमारे पास क्या सर, बचा हमारे पास दो सौ छप्पन, बचा हमारे पास एक सौ अट्ठाईस, बचा हमारे पास बत्तीस, बचा हमारे पास सोलह, बचा हमारे पास चार और बचा हमारे पास एक। आप बताओ, इनको जोड़ना ही तो है। तो मेरे भाई इन सबको जोड़ने के बाद बताइए क्या आ जाना चाहिए। तो बच्चा इन सबको जोड़ने के बाद आपको आंसर मिलेगा चार सौ सैंतीस। ये सवाल का उत्तर है, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, ये लीजिए। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कंप्यूटर का क्वेश्चन बताइए जल्दी से, वो भी कंप्यूटर का ही था, IT literacy का क्वेश्चन था, आंसर दीजिए, कमेंट करके बताइए। Software use to maintain the security of a private network, किसी निजी नेटवर्क के लिए सुरक्षा बनाने के लिए बताइए हम लोग कौन से सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो बच्चों निजी नेटवर्क के लिए सुरक्षा बनाए रखने के लिए हम लोग एक सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं और उसी सॉफ्टवेयर का आपसे नाम पूछा जा रहा है, है ना। तो बच्चों उस सॉफ्टवेयर का नाम होता है फायरवॉल। ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो बाहर से आने वाले जितने भी हमारे वायरस होते हैं वो, वो वायरस से सॉफ्टवेयर की, आपके पर्सनल सॉफ्टवेयर की रक्षा करेगा, इसको बोलते हैं फायरवॉल, ऑप्शन नंबर सी के साथ। आगे बढ़िए, बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट उत्तर। ये लीजिए, इसको तो आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करो, इसको आप जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कर लोगे उतना इंपॉर्टेंट कर लीजिए। मैं इसको आपको देखिए ना बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें बता रहा हूं, बस एक मिनट रुक के क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें को कंप्लीट कीजिए। बोला जा रहा है कि पचास ग्राम द्रव्यमान वाले उस ठोस अपेक्षित घनत्व का मान बताइए। बच्चों ठोस का अपेक्षित घनत्व बताना है, देख लो, जिसे पानी में पूरा डुबोए जाने पर उसका वजन दस ग्राम प्राप्त होता है, ठीक है। मतलब क्या है सर, मतलब यह है कि मेरे पास एक वस्तु था, ठोस था, उसका हवा में वजन है पचास ग्राम, लेकिन जैसे ही हमने उसको पानी में डुबोया बच्चा, तो पानी में बताइए उसका द्रव्यमान कितना हो गया, दस ग्राम। देख रहे हैं ना। तो वस्तु को बताइए क्या बताना है सर, वस्तु को बताना है रिलेटिव डेंसिटी।
ठीक है, तो इसको आप याद कर लो, बड़ा प्यारा सवाल है कि जब भी कभी हमें किसी वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी निकालनी होती है, कोई भी वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी निकालनी है, तो याद रखना उसका फॉर्मूला होता है इस तरह के सवालों में, वस्तु का हवा में भार डिवाइड बाई हवा में भार माइनस पानी में भार। यह फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, है ना बच्चों। ये फॉर्मूला किसी पर्टिकुलर उसके लिए, पानी के लिए, ये फॉर्मूला स्पेशली पानी के लिए, लेकिन अगर ये फॉर्मूला लिक्विड के लिए होता, किसी और लिक्विड के लिए होता, तो आगे एक और चीज लग जाती है सर, वो चीज होती है लिक्विड की रिलेटिव डेंसिटी, द्रव की रिलेटिव डेंसिटी। तो कंप्लीट फॉर्मूला आपके सामने ये आता है, वैसा ये होता है कंप्लीट। लेकिन जब आप पानी की बात करते हो तो बच्चों पानी के लिए क्या होता है, पानी के लिए रिलेटिव डेंसिटी का मान बताइए किसके बराबर हो जाता है सर? पानी के लिए रिलेटिव डेंसिटी का मान हो जाता है वन के बराबर। तो वन के बराबर हो जाएगा तो सिर्फ आधे फॉर्मूले से ही मेरा काम चल जाता है। चलिए, तो वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी निकालनी है मुझे, बताइए एयर में भार कितना है? पचास ग्राम। एयर में भार है पचास ग्राम और पानी में भार है दस ग्राम, ठीक है, वैल्यू मैंने पुट कर दी। तो आप मुझे बताइए पचास बटे चालीस और पचास बटे चालीस का मतलब कितना हो जाएगा सर? वन पॉइंट टू फाइव। तो ये हमारे वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी हो जाएगी वन पॉइंट टू फाइव बराबर, ठीक है। अच्छा एक चीज और सुनो बच्चों, ध्यान रखिएगा, ये जो रिलेटिव डेंसिटी वन पॉइंट टू फाइव है, इससे डेंसिटी बताई जाए तो डेंसिटी भी वन पॉइंट टू फाइव होगी, लेकिन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, और इसमें एक हजार का मल्टीप्लाई कर दीजिए वन पॉइंट टू फाइव में, यानी बारह सौ पचास हो जाएगा। बच्चों बारह सौ पचास जो डेंसिटी बताई जाएगी वो किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब में बताई जाएगी। ये भी आप पॉइंट याद कर लो कॉपी में, ठीक है। एक बार मुझे फिर से सारे बच्चे थम्स अप करके बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे, ये जो नन्हा सा पॉइंट मैंने आप लोगों को सिखाया, ये पॉइंट आप सब लोग सीख गए कि नहीं सीखे, जल्दी बताइए। ये सब नन्हा सा पॉइंट आपने सीखा, बताइए जल्दी से, ये सारा पॉइंट सीख गए नहीं सीख गए। बच्चों इसमें ना एक लेवल का क्वेश्चन और बनता है, मुझे वाले लेवल का भी क्वेश्चन आपको बताना है, सुनना बड़े ध्यान से। इसमें एक लेवल का क्वेश्चन और बनता है, उस लेवल के क्वेश्चन को भी आप समझो, ठीक है। देखो मेरे पास एक ये वस्तु है, ध्यान से सुनना, मेरे पास ये कोई वस्तु है और इस वस्तु को मैंने क्या किया है कि जब मैंने इसका हवा में वजन तोला, कहां पर? हवा में वजन, तो हवा में वजन तोलने पर इसका वजन मेरे पास आया बच्चा सौ ग्राम। फिर मैंने इसका पानी में वजन तोला, तो पानी में वजन आया मेरे पास 80 ग्राम। सुनना है ना सब लोग, मैंने इसका हवा में वजन तोला तो बताइए हवा में वजन कितना आया, 100 ग्राम। मैंने इसका वजन पानी में तोला तो वजन आया 80 ग्राम। ओके, तो मैंने कहा कि अगर इसी वस्तु को मैं एक ऐसे द्रव में तोलूं, ये जो वस्तु है इस वस्तु को मैं एक ऐसे द्रव में तोलूं, है ना, जिस द्रव की रिलेटिव डेंसिटी, जिस द्रव की रिलेटिव डेंसिटी, मान लीजिए इस द्रव की रिलेटिव डेंसिटी 2 है, कितनी है, 2। तो बताइए अगर रिलेटिव डेंसिटी द्रव वाले 2 वाले रिलेटिव डेंसिटी के द्रव में तोलूं तो बताइए इसमें वस्तु का वजन, यानी इस द्रव में, इस द्रव में इस वस्तु का वजन कितना होगा, यह सवाल आएगा। ठीक है, मतलब वस्तु को हवा में तोला 100 ग्राम, पानी में तोला 80 ग्राम, एक ऐसे द्रव में तोला जिसकी रिलेटिव डेंसिटी 2 है, तो बताइए उस द्रव में वजन कितना होगा, यह सवाल आएगा। तो इस बार ना आपको दोनों फॉर्मूले एक साथ अप्लाई करने पड़ेंगे, दोनों फॉर्मूले एक साथ। कैसे मैं बताता हूं, देखो सबसे पहले अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि अगर पानी की बात कर रहा है, सिर्फ पानी की, तो पानी के लिए तो आप सीधा सीधा कह सकते हो बच्चा कि सबसे पहले वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी निकाल लीजिए पानी के केस में। कैसे, हवा में भार ऊपर और नीचे बताइए क्या फॉर्मूला हो जाएगा, हवा में भार माइनस पानी में भार। ठीक है, तो सबसे पहले यहां से बताइए क्या निकलेगा सर, यहां से निकलेगा हमें रिलेटिव डेंसिटी किसकी सर, वस्तु की। अब जल्दी बताइए, ऊपर 100 नीचे 100 माइनस 80, 100 माइनस 80, तो फटाफट बताइए कितना हो जाएगा ये 5। ये वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी आ रही 5, सुनना है ना सब लोग। तो वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी यहां से सबको पता चल रही 5, कोई बात नहीं रहा। अब प्रश्न ये है कि हमें द्रव में, इस द्रव में वस्तु का भार चाहिए, तो यहां पर एक बार फिर से फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा। कौन वाला सर, फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा रिलेटिव डेंसिटी ऑफ वस्तु बराबर ऊपर होता है हवा में भार और नीचे इस बार हो जाएगा हवा में भार माइनस द्रव में भार। और जब द्रव की बात करते हैं तो यहां पर द्रव की रिलेटिव डेंसिटी रखते हैं, ठीक है, ओके। तो बताइए वस्तु की रिलेटिव डेंसिटी कितनी आई है, 5। हवा में भार तो वही 100 रहेगा, एयर में भार भी 100 रहेगा, द्रव में भार आपसे पूछ रहा है और रिलेटिव डेंसिटी बताइए द्रव की कितनी है, 2।
हमें मतलब दो बार फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा, कुछ और नहीं है, है ना। चलिए तो बताइए ये कैसे सॉल्व होगा। तो मुझे जो नजर आ रहा है वो नजर आ रहा है, इसकी कैलकुलेशन यहां कर दे रहा हूं। मुझे जो नजर आ रहा है वो 100 माइनस द्रव में भार बराबर, बच्चों 200 को जब यहां ले जाके कैंसिल करेंगे तो चार पांच चौको बीस, पांच चौको बीस, चालीस। तो बताइए द्रव में भार कितना आ जाएगा, तो द्रव में भार आ जाएगा 100 माइनस चालीस यानी 60 ग्राम। देख लो सर, जीडीसीटी, आरआरबी जे, RRB जेईटी तो अभी नहीं है बच्चा, और अभी तो सिर्फ एएलपी की जीडीसीटी तैयारी चल रही है, है ना। तो आप लोग फिर से मुझे एक बार बच्चों बताओ, क्योंकि देखो मैं चाहूं तो फटाफट जो है हर चीज बता के चला जाऊं, लेकिन उससे मतलब नहीं है यार। तुम्हारे पास अगर ऐसी कोई समस्या दोबारा आती है और दोबारा इस लेवल का सवाल पूछा जाता है तो तुमसे बनना चाहिए, नहीं बनेगा ना तो भाई साहब बहुत गुस्सा सी आएगी मुझे, मैं सही बताऊं। चलो अगला सवाल देखिए, ये वाला सवाल ट्राई कीजिए, बताइए सोलहवां नंबर पढ़िए, बताइए उत्तर। कौन सा खतरनाक पदार्थ फेफड़ों के कैंसर का कारण बनता है, है ना। इनमें से वो कौन सा पदार्थ है जो फेफड़ों के कैंसर का कारण बनता है? बच्चा आपके पास दो फेफड़े होते हैं और दोनों फेफड़ों का जो साइज होता है वो बराबर नहीं होता, पता है ना आपको, है ना। तो फेफड़ों के कैंसर का मतलब ये होता है कि उसमें बहुत सारे डस्ट पार्टिकल जम जाए, है। तो ध्यान रखिएगा जो हमारे अभ्रक के पार्टिकल होते हैं, अभ्रक के कण, बच्चों ध्यान रखना ये फेफड़ों के कैंसर के रिस्पॉन्सिबल होते हैं अभ्रक के पार्टिकल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाना चाहिए, बी वाले उत्तर के साथ जाएगा अभ्रक के पार्टिकल। चलो आगे बढ़िए, लगाइए 17 नंबर क्वेश्चन, फटाफट जल्दी से ट्राई मारिए और बताइए क्वेश्चन नंबर 17 का उत्तर क्या होना चाहिए। ओके क्या बात है, तो थोड़ा एक बार सेशन को और शेयर करो भाई, इतना अच्छा कॉन्सेप्ट बताया और बच्चों की संख्या कम हो रही है, बड़ी नाइंसाफी है दोस्त। निम्नलिखित में से कौन सी अत्यधिक जहरीली, गंधहीन और स्वादहीन और रंगहीन, वाह सब तो बोल दिया तुमने। तो बच्चों जहरीली गैस की बात हो रही है, इनमें से कौन सबसे ज्यादा जहरीली गैस है? मैं आपको बता दूं मीथेन जो है जहरीली नहीं गैस होती, बिल्कुल नहीं। हाँ मीथेन जो है ज्वलनशील गैस होती है, विस्फोटक गैस होती है, जहरीली गैस बिल्कुल नहीं होती। सर कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये ग्लोबल वार्मिंग करती है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड ये भी ग्लोबल वार्मिंग करती है, लेकिन जब जहरीलापन की बात आती है तो जहरीली गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड। ये हमारे ब्लड के हीमोग्लोबिन में मिलकर कह सकते हो कि ऑक्सीजन के वहन क्षमता यानी परिवहन क्षमता को कम कर देती है। तो जहरीली गैस में केवल एक ही गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट सवाल था। चलो क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखिए, बताइए।
आंसर दीजिए। विवेक, प्रिया, जिंदगी, गीतेश दत्त, गीतेश दत्त, हाँ ओके, तुम लगता नए हो, है बहुत सारे बच्चा अभी नए भी स्टूडेंट जुड़ रहे हैं। आंसर दीजिए, यदि कार की गति चौवन किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ाकर कितनी कर दी जा रही है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की जा रही है, तो बताना है आपको गतिज ऊर्जा बताइए किस अनुपात में बढ़ जाएगी। कितना प्यारा सवाल है, है ना बच्चों। इसके लिए ना सबसे पहले आप लोगों को इसको कन्वर्ट कर लीजिए किसमें, मीटर पर सेकंड में। चौवन किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड बनाने के लिए आपको करना पड़ेगा अठारह से मल्टीप्लाई डिवाइड, तो अठारह तिया चौवन और पांच ती पंद्रह, है ना, अठारह तिया चौवन और पांच ती पंद्रह, तो यहां पर पंद्रह मीटर पर सेकंड आएगा इसका मान, है ना। इसका मान कितने के बराबर हो जाएगा सर, इसका मान हो जाएगा अठारह पंचे नब्बे, या डायरेक्ट भी कर सकते हो यार, डायरेक्ट भी कर लीजिए ना, रेशियो निकाल दीजिए, रेशियो निकालिए, अठारह तिया चौवन, अठारह पंचे नब्बे। सर वेलोसिटी जो है ना, वेलोसिटी वो तीन और पांच के अनुपात में आ रही है, तो गतिज ऊर्जा बताइए किस अनुपात में आ जाएगी। तो कहना अगर वेलोसिटी तीन और पांच के अनुपात में आ रही है तो गतिज ऊर्जा तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, और तीन का स्क्वायर होता है नौ, और जल्दी बताइए पांच का स्क्वायर पच्चीस, तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा, नौ और पच्चीस के साथ। अरे भाई मैंने स्क्वायर कर दिया ना, ठीक है, चलो आगे बढ़िए। ओके बच्चों, अगर आपको ये basic science engineering drawing का जो क्लास में ले रहा हूं आपको समझ में आता है और आप चाहते हो कि हाँ बीएससीडी का एक अच्छा कंटेंट आपका रेडी हो जाए, तो आप माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके बीएससीडी का कंप्लीट बैच ले सकते हो। इस बैच की खास बात यह है, इसमें मैं गारंटी लेता हूं मैं आपके चालीस में से कम से कम पैंतीस प्लस क्वेश्चन फंसा दूंगा एग्जाम में, इससे कम नहीं, इससे ज्यादा ही फंसेंगे, इससे कम नहीं फंसेंगे, है ना। और देखिएगा इस बैच में सबसे ज्यादा सिलेक्शन आपका इसी बैच में मिलेंगे, सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में। आप इस नंबर पर फोन करके बैच ज्वाइन कर सकते हैं, या माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके एक कूपन कोड लगाइए योगी टेन, जिसके बाद आप इसमें डिस्काउंट पाकर बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ना। मैं फिर से कह दूं, ये बैच मेरा सबसे प्यारा बैच है और इसको बहुत मोहब्बत के साथ मैं पढ़ा रहा हूं इस समय। चलो आंसर दीजिए, बताइए सवाल का आंसर। उन्नीस नंबर, चौबीस ओम का प्रभावी प्रतिरोध पाने के लिए आर और साठ ओम के प्रभावी प्रतिरोध को समांतर में जोड़ा गया, तो बताइए हमारे आर का मान कितना होना चाहिए। बड़ा अच्छा सवाल है बच्चों, इन दोनों को समांतर में जब जोड़ा गया तो नेट रेजिस्टेंस कितना मिला है मुझे, चौबीस, यही तो कह रहा है, हाँ ठीक है। तो बताइए आर और साठ ओम को समांतर में जोड़ दो तो आर गुणे साठ डिवाइड बाई आर प्लस साठ, हमने आर और साठ को समांतर में जोड़ दिया, ये देखिए। तो बच्चों इसका जो नेट रेजिस्टेंस मिलेगा वो कितना मिल रहा है, चौबीस, हमने चौबीस के बराबर कर दिया।
ठीक है। तो बच्चों ये बताओ, अगर मैं यहां से सॉल्व करके मान निकालूं तो बारह पंचे साठ और बारह दूनी चौबीस, तो यहां पर हो जाएगा फाइव आर और ये हो जाएगा टू आर प्लस एक सौ बीस। तो बच्चों थ्री आर बराबर एक सौ बीस और यहां से आर बराबर पूछा जाएगा तो आर बराबर हो जाएगा चालीस ओम के साथ, है ना। तो सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए। इजी सवाल है, बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था ये वाला। चलो आगे बढ़िए, बताइए, ये लीजिए, बहुत बढ़िया सवाल। सारी महंगी सब्जी हमारे आहार में मौजूद हरी और पीली सब्जियां हैं, हमारे खाद्य पदार्थ में हरी और पीली सब्जियां में ज्यादातर बताइए कौन सा मिनरल पाया जाता है। वैसे ये हरी और पीली सब्जियां थोड़ा महंगी होती है, कभी आप जाइए तो वो जो हरे वाले शिमला मिर्च आते हैं वो तो सस्ते आते हैं, लेकिन जो पीले वाले शिमला मिर्च है साला इतने महंगे आते हैं कि समझ में नहीं आता। खाएं कि उठा के बस अपने अलमारी में और फ्रीजर में रख ले। <laughs> तो बच्चों ये जो महंगी वाली सब्जियां हैं ना, हरे और पीले वाली, सर बीएससीडी के बुक का इंतजार है बच्चा, उस पर काम चल रहा है, वो भी आ जाएगी। तो ये हरी और पीली सब्जियां, इनमें ज्यादातर मात्रा होती है पोटेशियम की। बच्चों पोटेशियम ना आपके दिल में के दौरे को कम करता है, है ना। जो पोटेशियम और सोडियम है ना, वो आपके दिल को मजबूत रखता है। तो पोटेशियम और सोडियम दिल को मजबूत रखता है, और इसीलिए देखिए जितने भी महंगे लोग होते हैं, आपको भी पता है, है जितने भी अमीर लोग होते हैं उनको दिल की बीमारियां होती हैं, तो हरी और पीली सब्जियां खाने चाहिए, पोटेशियम मिलता है। अब पोटेशियम आपके दिल को मजबूत रखता है, याद रखिएगा। चलो अगला सवाल देखिए, क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को और शेयर करो भाई, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से जल्दी से लाइक ठोक दीजिए। बताइए इस सवाल का सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए, क्या कहती है जनता। भैया ये सवाल तो बहुत खास है। एक पंप की शक्ति ज्ञात कीजिए, तीस मिनट में एक टन पानी नब्बे मीटर की ऊंचाई तक बढ़ा सकता है, पंप की शक्ति बताओ, है ना। तो बच्चों पंप की पावर वो भी हंड्रेड परसेंट दक्षता है, हंड्रेड परसेंट दक्षता है तब तो और आसान कह दिया आपके लिए, कुछ नहीं करना, M G H upon T कर देना, आपको पावर पता चल जाएगा। चलो द्रव्यमान कितना है सर? द्रव्यमान है एक टन। तो एक टन का मतलब क्या होता है? तो कहना एक टन का मतलब होता है सर एक हजार किलोग्राम। जी की वैल्यू दस और एच का मान नब्बे मीटर, सुनना है ना सब लोग। और समय बताइए कितना है सर? समय तो तीस मिनट है, लेकिन तीस मिनट को सेकेंड बना लेना भैया, तीस गुणे साठ से मल्टीप्लाई करके ऐसे, है ना। चलिए क्या कहती पब्लिक, क्या उत्तर जाना चाहिए? तो कहना एट दो एट दो और नौ छह तीन अठारह, नौ दूनी अठारह, तो एक हजार बटे दो, यानी उत्तर जो जाने वाला है सर वो 500 वाट के साथ जाने वाला है। हाँ बिल्कुल, काफी सटीक और प्यार भरा आपने आंसर दिया, 500, काफी बढ़िया, अच्छा लगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए। ये लीजिए, ये सवाल बड़ा प्यारा सवाल, मैंने कहा ना भाई साहब हीट के से न्यूमेरिकल से पता नहीं इनको कितना प्यार हो गया। आपने देखा कि इसी शिफ्ट में चार न्यूमेरिकल हीट से पूछे रहे, देखा। हाँ, चलो बताइए क्या कहती है पब्लिक। 1.25 ग्राम नाइट्रोजन के वाष्पीकरण के लिए विशिष्ट गुप्त ऊष्मा ज्ञात कीजिए। बच्चा विशिष्ट गुप्त ऊष्मा मतलब गुप्त ऊष्मा ज्ञात करनी है, कुल मिलाकर इतना समझो। तो आपको पता है कि गुप्त ऊष्मा ज्ञात करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है Q बराबर एम एल, बस है ना सर। Q बराबर एम एल लगाइए, आपको विशिष्ट गुप्त ऊष्मा पता चलेगा। सुनना है ना सब लोग? प्रद्युमन काफी दिनों से स्टार्ट है, आप बैच टू ज्वाइन कर सकते हैं। तो हीट का मान है 250 जूल, द्रव्यमान है 1.25 ग्राम, और 1.25 मैं इसलिए रख रहा हूं क्योंकि इन्होंने भी जूल प्रति ग्राम में पूछा है, है ना, जूल प्रति ग्राम में पूछा है। और देखो मेरे भाई यहां पर ये एल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं एल का मान पूछूं तो बताइए एल का मान कितना हो जाएगा, 1.25, तो ये 250 डिवाइड बाई 1.25, भैया ये कितना आएगा? मुझे तो लगता है ये 200 आएगा क्या, 200 जूल प्रति ग्राम। <laughs> आप लोग की गणित थोड़ा ज्यादा अच्छी हो रही, मेरी थोड़ी सी कमजोर है गणित है, तो देख लीजिए ना एक बार 200 आ रहा है नहीं आ रहा, बताइए, देख लिया सबने। <laughs> चलो आगे देखिए, तो ये सीधा सीधा सवाल था और बाकी बहुत सारी चीजें फर्जी में दी रही थी, ये एक सौ छियानवे का कोई मतलब ही नहीं है, फर्जी में दे दिया, ठीक है। चलो आगे देखिए, ये लीजिए कितना प्यारा सवाल, इसको भी इंपॉर्टेंट करो, मास वेटेड डेंसिटी से। प्री सर कि प्रिया सर बोला है, अशरफ खान कह रहे हैं प्रिया सर कौन सी बुक पढ़े? अरे बच्चा बुक आप सब्जेक्ट का पहले नाम तो बताओ यार, बिना सब्जेक्ट का नाम बताए मैं कैसे बोल दूं कौन सी बुक पढ़े। चलो बताइए, 80 न्यूटन का भार और इन्होंने क्या बोला है कि घनाकार भुजा की लंबाई बताइए। बच्चों एक, एक ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसमें ज्यादातर लोग गलती भी कर देंगे। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि मेरे पास एक घन है, घन का इन्होंने भार दे दिया बच्चा 80 न्यूटन, और इन्होंने बोला है कि भुजा की लंबाई बताइए। भुजा की लंबाई का मतलब है आपको ए बताना, ए कितना होना चाहिए, यही तो है प्रश्न।
बताइए कैसे लगाएंगे? तो आप कहना कि कुल मिला के कुछ नहीं करना सर, भार बराबर होता है एमजी और द्रव्यमान को हम लोग घनत्व गुणे आयतन कर सकते हैं इंटू जी, बस। तो भार का फॉर्मूला हमने घनत्व गुणे आयतन इंटू जी लगा दिया, ठीक है। तो मेरे भाई भार कितना है? 80 न्यूटन। अब देखो यहां गलती इसलिए हो जाएगी क्योंकि लकड़ी का घनत्व 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब दिया है, तो बच्चों 80 न्यूटन है, तो आपको 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब बनाना पड़ेगा। तो मैंने बताया है ना कि ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को किलोग्राम पर मीटर क्यूब बनाने के लिए 1000 का मल्टीप्लाई, तो यहां डेंसिटी का मान 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, वॉल्यूम we और जी की वैल्यू 10। ओके, तो मेरे भाई बताओ यहां से वॉल्यूम we बराबर कितना हो जाएगा? आठ बटे एक हजार, ये हमारा वॉल्यूम आएगा आठ बटे एक हजार, ठीक है। अब एक बात बताओ, आठ बटे एक हजार है तो वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? तो किसी ट्यूब के वॉल्यूम का मतलब होता है भुजा का क्यूब, घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब। सुनना है नहीं सुनना है? तो मेरे भाई बताओ यहां से ए बराबर कितना हो जाएगा? सर ए बराबर हो जाएगा दो बटे दस मीटर। भाई आपको घनमूल लेना पड़ेगा दोनों, तो 8 का घनमूल 2 और 1000 का घनमूल 10। अब दो बटे दस मीटर, और इन्होंने पूछा किसमें था? सेंटीमीटर में। तो दो बटे दस मीटर को अगर मुझे सेंटीमीटर बनाना है तो 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बच्चा, और जिसकी वजह से बताइए उत्तर किसके साथ जाएगा? 20 सेंटीमीटर के साथ जाएगा। ये देखिए, तो यहां पर पता है सबसे बड़ी लकड़ी क्या हो सकती थी? सबसे बड़ी लकड़ी हो सकती थी कि आपको ये अगर नहीं पता और डायरेक्ट आपने 8 रख दिया तो सवाल पूरा चौपट, सवाल पूरा चौपट। <laughs> तो वह एक छोटी सा पॉइंट था, और ये एकदम कंठस्थ कर लीजिए कि ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब को मीटर, ए, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं। बच्चों ऐसे ही जबरदस्त कॉन्सेप्ट के लिए आप मेरी फिजिक्स की बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। ये फिजिक्स की एक बुक ऐसी होगी जो फिजिक्स के हर टॉपिक को आपको कवर कराएगी, फिजिक्स का पूरा डर खत्म कर देगा ये बुक, है ना। इस बुक को ऑर्डर करने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, बच्चा हमारा आपको लिंक सेंड करेगा, आप ऑर्डर कर सकते हैं। किताब की खास बात क्या है, किताब के साथ साथ आपको पूरा वीडियो कोर्स भी फ्री मिलता है, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़िए, ये लीजिए 24 नंबर, बताइए उत्तर, पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है। है ना, नहीं बच्चा आज पूरे क्वेश्चन हो गए। निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम श्रेणी का उत्तोलक का उदाहरण है? बच्चा प्रथम श्रेणी, आपको पता है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक क्या है? तो प्रथम श्रेणी का उत्तोलक का मतलब यह होता है कि जिसमें फलक्रम बीच में हो, सुनना है ना, और लोड यहां हो और इफर्ट भी यहां हो, ये हमारा होता है प्रथम श्रेणी का लीवर। अब प्रथम श्रेणी के लीवर के बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, पता है क्या क्या? जैसे कि कैची, कैची में देखो बीच में ही होता है हरा। सीसा झूला, ये भी प्रथम श्रेणी का लीवर होता है, सीसा झूला, हरा। प्लास, सर ये भी प्रथम श्रेणी का लीवर होता है। तराजू, ये भी प्रथम श्रेणी का लीवर होता है। तो इन्होंने बोला है कि कौन सा प्रथम श्रेणी का लीवर है, आपका आंसर कैंची के साथ जाना चाहिए, है ना। देखो एक पहिए वाला जो ठेला होता है वो सेकेंड काइंड ऑफ लीवर के एग्जाम्पल में आता है। सरौता, सर ये भी सेकेंड काइंड ऑफ लीवर के एग्जाम्पल में आता है। चिमटा, सर ये थर्ड काइंड ऑफ लीवर के एग्जाम्पल में आता है। लीवर अच्छे से पढ़ लीजिए, लीवर के क्वेश्चन हर बार आपसे पूछे जाएंगे और हर बार आपको जवाब देना पड़ेगा। चलो जल्दी से जनता इस सवाल को बताइए, थोड़ा एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए भाई, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाक से जल्दी से एक बार लाइक भी कर दो और सेशन को शेयर कर दो। देखो लाइक और शेयर करने से ऐसा कुछ नहीं होता कि हम लोगों को ज्यादा पैसे मिल जाते, बस अंदर से ना मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आप लोग हम लोगों के लेक्चर को पसंद कर रहे हो। नहीं तो एक तरीका है बस, समझ सकते हो, प्यार दिखाने का, है कि नहीं। जैसे कि आप फेसबुक में अपनी महिला मित्र को करते हो ना, लाइक का बटन दबाते हो, वाओ सो ब्यूटीफुल, भले ही वो चाहे ब्यूटीफुल हो ना, लेकिन आपको लिखना है so beautiful so nice. Even आप उसके कुत्ते को भी कह देते हो लवली डॉग, वाह। तो मतलब एक तरीका है ना प्यार दिखाने का, समझे नहीं? तो वही प्यार दिखाने का तरीका आप कर सकते हो। सवाल देखिए क्या है, दो, अ, ढाई किलो ओम और फलाना फलाना डिटाना डिटाना लिखा है, वोल्टेज पूछ रहा है, ठीक है भैया। तो आप मुझे बताइए वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है? तो कह देना वोल्टेज V बराबर फॉर्मूला होता है I इंटू आर। ओके, तो वोल्टेज V, धारा I है दो मिली एम्पियर। बच्चों मिली एम्पियर को दस की पावर माइनस तीन लगाना पड़ेगा, मिली एम्पियर मतलब दस की पावर तीन माइनस तीन है ना, और माइनस तीन, और ओम प्रतिरोध दिया गया है ढाई किलो ओम, किलो ओम को ओम बनाने के लिए, किलो हटाने के लिए हम दस की पावर तीन लगाते हैं, लगा दो। तो मेरे भाई जल्दी से मुझे बताइए इसका सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए? तो दस की पावर माइनस तीन और प्लस तीन हट जाएगा है, और बताइए ढाई और दो कितना हो जाएगा, पांच वोल्ट के साथ जाना चाहिए। इस सवाल का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ। सर हम सीबीटी सीबीटी वन का बैच लिया है तो बुक नहीं मिलेगा क्या? बुक बच्चा स्पेशली फिजिक्स के लिए है, है ना, बुक के साथ कोर्स है और कोर्स के साथ बुक नहीं है, समझे ना बात को। चलो ये वाला सवाल देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है, लगा के देखिए और बताइए इस सवाल का सही आंसर क्या होना चाहिए। दो सेंटीमीटर भुजे का लोहे का घन का द्रव्यमान बताइए, वो भी ग्राम में, है ना। बच्चों इन्होंने कहा कि मेरे पास एक ट्यूब है, उसका आप द्रव्यमान बता दो कितना होना चाहिए।
बताइए। तो आपको पता है द्रव्यमान निकालने का फॉर्मूला होता है घनत्व गुणे आयतन। चलो बताइए, अगर मैं घनत्व रखूं तो घनत्व है 7.8 और चूंकि क्यूब है, घन है, और घन के लिए मैं कह सकता हूं कि बच्चा घन के लिए जो आयतन होगा वो भुजा का क्यूब, और भुजा का क्यूब मतलब दो का क्यूब। ये देखिए सर, आज से पढ़ना एलपी हो जाएगा क्या? बच्चा अभी तो फॉर्म नहीं आया दोस्त, है तैयारी करोगे तो 101% हो जाएगा। चलो तो 7.8 इंटू एट बताइए इसका आंसर किसके साथ जाने वाला है? तो इसका मल्टीप्लाई करने के बाद 62 ग्राम के आसपास उत्तर जाएगा। तो जरूरी नहीं कि आप पूरा सॉल्व करो, हम तो भाई काम उतना करते हैं जितने के पैसे मिलते, बस यहां तक करने के बाद मुझे आंसर दिखाई देने लगा। आंसर लगाइए, जरूरी थोड़ी ना कि एक लाइन फालतू में लिखो। ये लीजिए, ये लीजिए बच्चों, मैं आपको बता दूं, आप भी देखिए बीएससीडी बहुत सारे लोग यूट्यूब पे पढ़ा रहे और अभी तक बीएससीडी में इस तरह के सवाल आपने नहीं देखे होंगे, लेकिन देखिए प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है और बड़ा प्यारा सवाल है बच्चों। बीएससीडी में एक टॉपिक पढ़ाया जाता है सिंपल मशीन, और सिंपल मशीन में बच्चा गियर ड्राइव आता है, बेल्ट ड्राइव आता है। अशरफ कह रहा है सर कितने तेज तरार लोड है, मुझसे नहीं बन पा रहा। अरे अशरफ ऐसा मत सोचिए, है ये जो आपके सामने तेज तरार हुए हैं ना, ये भी रेगुलर किसी चैनल को फॉलो करने के बाद हुए। पढ़ते रहिए, आप भी देखिए ना इनसे तेज तरार हो जाएंगे। चलो ये वाले सवाल को ट्राई कीजिए, 27वां नंबर डियर ड्राइव का सवाल है बच्चा, बहुत बढ़िया सवाल है, ये भी आया हुआ सवाल है। एक निश्चित डियर ट्रेन में ड्राइवर डियर में 18 दाते हैं। चलो तो एक दो डियर है, डियर ऐसे है मान लीजिए, पहला डियर मान लीजिए ये हमारा कौन सा डियर हो गया, ड्राइवर। तो बच्चों ड्राइवर डियर में दांतों की संख्या कितनी बोली जा रही है, 18। ये देखो, जबकि फॉलोअर दूसरा वाला डियर बताइए कौन सा है सर, दूसरा वाला डियर है फॉलोअर, फॉलोअर। अब फॉलोअर डियर में बताइए दांतों की संख्या कितनी है, 8। सिर्फ दो डियर है ना, है ना। अब फिर क्या बोला जा रहा है, ड्राइवर के पास, ड्राइवर के पास 16 चक्कर है, यानी इसके पास बताइए कितने चक्कर लगाता है, 16 चक्कर, एन वन सोलह है। और बताइए फॉलोअर कितना चक्कर घूमेगा, ये एन वन आरपीएम में होता है, तो फॉलोअर के चक्कर पूछ रहा है कि बताइए हमारे पास एन टू का मान कितना होना चाहिए, यही तो सवाल है। ठीक है मेरे भाई, ड्राइवर डियर की डायरेक्शन अगर क्लॉकवाइज है तो इसकी एंटी क्लॉकवाइज होगी, क्योंकि ये हमारे एक्सटर्नल गियरिंग का सवाल है, बाहर से दोनों गियर आपस में जुड़े हैं।
है ना। तो बाहर से जब गियर जुड़ते हैं तो एक गियर की डायरेक्शन अगर क्लॉकवाइज होती है तो दूसरे की एंटी क्लॉकवाइज। हाँ, तो इसको सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका पता क्या है सर? जब भी कभी दो गियर आपस में जुड़ते हैं तो इनके टी वन एन वन का गुणनफल और इसके टी वन एन वन का गुणनफल बराबर होना चाहिए, है ना। तो गुणनफल बराबर करेंगे तो यहां पर सोलह गुणे आठ, है ना, एन वन टी वन, और वहां पर बताइए टी टू का मान आठ और ये एन टू निकालना है, तो एन टू बराबर कितना हो जाएगा अठारह दूनी छत्तीस। ये इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। देखिए <laughs> लाइन से सबका आंसर आ गया, क्या बात है। अच्छा एक बात बताओ, अच्छा इसमें ना एक गियर ना होकर ऐसे दो गियर होते, मतलब ए, तीन गियर लगे होते, तीन गियर लगे होते। देखो यहां पर मान लीजिए टी वन दिया होता तुम्हारा अठारह, ओके, और एन वन दिया होता आठ, समझ रहे हैं ना बात को। यहां पर टी वन अठारह होता और एन वन कितना होता आठ, और यहां पर टी टू होता तुम्हारा सोलह, यहां पर टी टू कितना होता सोलह, और यहां पर जो टी थ्री होता वो होता चौबीस। तो आप मुझे बता सकते हैं जल्दी से कि यहां पर एन टू कितना होना चाहिए और यहां बता सकते हैं एन थ्री कितना होना चाहिए। मान लो ऐसा सवाल आ जाए। प्रद्युमन, जो मैंने शुरुआत में नंबर दिया था आप उस नंबर पर फोन करना, आपको जवाब मिल जाएगा दोस्त। तो अगर ये गियर क्लॉकवाइज चल रहा है तो इस गियर की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होगी, और इसकी एंटी क्लॉकवाइज होगी बच्चा, तो बताइए इसकी फिर से कैसी हो जाएगी? सर इसकी फिर से क्लॉकवाइज हो जाएगी। मतलब तीन गियर आपस में जुड़े हैं और तीनों गियर के बारे में कुछ डेटा देकर बाकी डेटा पूछा जा रहा है। लगा पाओगे? अरे आसान है बिल्कुल। देखो मैंने बताया ना कि जब भी कभी गियर आपस में जुड़ते हैं तो इनके N one T one, N two T two और एन थ्री टी थ्री, इनके गुणनफल का मान आपस में बराबर होता है, समझे ना। तो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस, यहां भी गुणनफल एक सौ चौवालीस होना चाहिए। तो सोलह नम्मा एक सौ चौवालीस, सोलह नम्मा एक सौ चौवालीस और चौबीस छक्का एक सौ चौवालीस, ये लीजिए। कितना आसान, <laughs> इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता मेरे भाई। चलो आगे देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का उत्तर क्या होना चाहिए, पढ़िए।
अशरफ सर आपका कोई कोर्स भी है क्या? हाँ अशरफ मैं बताया तो आप तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ पे इंक्वायरी ले सकते हैं, जिस भी सब्जेक्ट से आपको तैयारी करनी है और जो भी आपको सब्जेक्ट पढ़ना है, है ना। चलो सवाल देखिए, यदि किसी आवेश क्यू को 8 वोल्ट वाले दो बिंदु के बीच स्थानांतरित करने में 36 जूल का कार्य हो रहा है तो आवेश का मान बताइए कितना होना चाहिए है। तो कैसे निकलेगा आवेश? तो बच्चों यहाँ पर आप वोल्टेज का फॉर्मूला लगा दीजिए W अपॉन क्यू के साथ। तो वोल्टेज बताइए कितना है सर? वोल्टेज है 8 वोल्ट और आपको कार्य पूछ रहा, कार्य दिया है 36 सॉरी, और आवेश क्यू का मान पूछ रहा है, तो आवेश क्यू हो जाएगा छत्तीस बटे आठ, आठ छोटो बत्तीस, बाकी आधा है, तो साढ़े चार कूलाम इस सवाल का सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, साढ़े चार के साथ, है ना। वेरी गुड, चलो आगे बढ़िए, ये लीजिए लगाइए 29 नंबर क्वेश्चन ट्राई मारिए फटाफट। हाँ हाँ समझ में आ रहा है ना? अच्छा आप सब लोग ना एक काम और किया करो, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, जैसी क्लास खत्म हुआ करे ना तो आप लोग सब लोग कमेंट बॉक्स में इस वाली सीरीज की इंपॉर्टेंस जरूर लिख दिया करिए कमेंट बॉक्स में कि इस वाली सीरीज की इंपॉर्टेंस आपकी लाइफ में कितनी है ना। पॉइंट टू सेकेंड सब लोग फीडबैक जरूर दिया करिए क्लास ओवर होने के बाद। इन्होंने क्या बोला है, इन्होंने बोला है कि एक गोली पॉइंट टू सेकेंड में 90 मीटर की दूरी तय करती है, तो किलोमीटर प्रति घंटे में इसकी चाल बताइए। तो कहना अगर पॉइंट टू सेकेंड में 90 मीटर की दूरी तय करती है तो दूरी बटे चाल पॉइंट टू, सुनना है ना सब लोग, तो दशमलव आगे ऊपर ला जाएगा तो 900 बटे दो यानी साढ़े चार सौ, सर ये मीटर पर सेकेंड में आएगा, लेकिन इन्होंने किलोमीटर पर सेकेंड में पूछा है बच्चा, तो क्या करना पड़ेगा? तो किलोमीटर पर सेकेंड में बनाने के लिए मुझे पांच बटे अठारह, नहीं देखो उल्टा हो जाएगा, अठारह बटे पांच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, अठारह बटे पांच से, तो पांच नाम पैंतालीस यानी नब्बे गुणे अठारह जाएगा, नब्बे गुणे अठारह और अठारह नंबर एक सौ बासठ और आगे लग जाएगा तुम्हारा जीरो। सुनना है ना सब लोग? तो 1620 के साथ उत्तर जाना चाहिए। ठीक है, दीवाने सूरज संडे को ऑफ कर देंगे, रिवीजन भी करना होता है। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर 30 बताइए। बोला जा रहा है कि दो बाइनरी संख्या फलाना फलाना डिटाना डिटाना दी गई है, इनका योगफल बताइए। बाइनरी संख्या का योगफल, हाँ तरीका आना चाहिए आपको। देखो क्या क्या बाइनरी संख्या, one one zero आहा, फिर चार जीरो है, ओके। फिर यहां क्या है, वन वन जीरो जीरो, फिर यहां तीन, ऐसे वन जीरो वन। इसका योगफल करना है, ठीक है बच्चों। योगफल के लिए आपको सबसे पहले कुछ पता होना चाहिए कि वन प्लस जीरो वन होता है, जीरो प्लस वन वन होता है, जीरो प्लस जीरो जीरो होता है, और वन प्लस वन भी जीरो होता है, वन प्लस वन जीरो होता है, लेकिन एट लग जाती है उसके ऊपर हासिल, ऐसे। पता नहीं पता आपको ये बात? चलो कैसे निकाला जाएगा, तो वन प्लस वन, तो वन प्लस वन जीरो और एक चढ़ जाएगी हासिल, ऐसे आगे की ओर। फिर देखिए वन प्लस वन जीरो और वन प्लस वन जीरो तो एक हासिल, और जब जीरो आ जाएगा तो जीरो प्लस जीरो जीरो। सुनते रहिएगा सब लोग। वन प्लस वन जीरो एक हासिल, और जीरो प्लस वन वन, ऐसा कुछ दिखने वाला आंसर है। ये लीजिए, अभी नहीं मिलेगा, अभी है आगे। वन प्लस वन जीरो एक हासिल, और zero plus zero zero, one plus zero zero, one plus one zero one, और वन प्लस जीरो वन, है ना। ऐसा कोई दिखने वाला आंसर मिला? ये लीजिए, answer is confirmed, option number C. हम पूरा भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि पूरा नहीं हो सकता। देखो वन प्लस वन जीरो एक हासिल, वन प्लस वन जीरो एक हासिल, जीरो प्लस वन वन, और वो हासिल उतारनी पड़ेगी। ये देखिए, ठीक है दीवाने सूरज, मैंने आपकी बात समझ ली, हम लोग इसको पूरी तरह से फॉलो करेंगे दोस्त, है ना। सर बुक का वीडियो कोर्स का टाइम लिमिट रहता है? नहीं, कोई टाइम लिमिट नहीं भाई, कोई टाइम लिमिट नहीं है, है ना। जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाएगा, यानी एएलपी का एग्जाम नहीं चला जाएगा, तब तक वो कोर्स आपके पास रहेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। ये लीजिए थर्टी फर्स्ट नंबर, देखो कितना प्यारा सवाल पूछा गया और कितना बेहतरीन सवाल है, मतलब वाकई में बहुत अच्छा सवाल है, आपने लड़ाया भी होगा इस तरह इस सवाल को। उस घिरनी की दक्षता ज्ञात कीजिए बच्चों, घिरनी की मुझे ज्ञात करनी है दक्षता। और मैकेनिकल एडवांटेज कितना दिया जा रहा है सर? मैकेनिकल एडवांटेज है ढाई। लेकिन इन्होंने एक लाइन और बोली है, दस मीटर खींचने पर, रस्सी को दस मीटर खींचने पर भार ढाई मीटर ऊपर चढ़ता है, यानी वाई हमारा दस मीटर है और भार बताइए कितने मीटर ऊपर चढ़ता है सर? ढाई मीटर, ऐसे तो बोला जा रहा है, ठीक है। आप मुझे बताओ जरा फटाफट कि यहां पर हम लोग वेलोसिटी रेशियो कितना निकालेंगे। तो बच्चों वेलोसिटी रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है किसी भी सिंपल लीवर में y बटे x, y तुम्हारा दस और x का मान ढाई, तो दस बटे ढाई, बताइए वेलोसिटी रेशियो चार, आ गया चार, ठीक है। अब मेरे भाई आप बताओ दक्षता का मान कितना होना चाहिए? तो दक्षता के फॉर्मूले में ऊपर मैकेनिकल एडवांटेज होता है, नीचे वेलोसिटी रेशियो होता है। मैकेनिकल एडवांटेज ढाई, वेलोसिटी रेशियो चार इंटू हंड्रेड। देखो सुनना है ना सब लोग, चलिए मल्टीप्लाई कीजिए तो ये कितना जाएगा, ये चला जाएगा 250 बटे चार, और 250 बटे चार होता है बासठ दशमलव दो पांच, सॉरी बासठ दशमलव पांच होगा एक्चुअली में, बासठ दशमलव चार दूनी आठ, नहीं पांच होगा, सही है, इतना परसेंट हमारा सही उत्तर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाना चाहिए, सी वाले उत्तर के साथ जाना चाहिए। देखो इसका पूरा कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं कि फर्जी में कुछ भी लगाते चले जाओ। हाँ ये सब सीख लो, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये लीजिए। हीट एंड टेम्परेचर का एक और सवाल, पांच सवाल आए भैया ये वाले सेट में हीट एंड टेम्परेचर के, हालांकि ये वाला सवाल आसान है। Sunil, Pintu, MD, Anjana, Ravi Nayak, good evening, Priya, Ujjwal, Umang, Sunil, Ramcharan, क्या बात है। बताओ माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड को फारेनहाइट बनाओ, ओके भैया बन जाएगा। C divide by five equal to F minus बत्तीस बटे नौ, यही तो होता है। बताइए सेंटीग्रेड को हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस सौ, माइनस सौ बटे बीस, माइनस सौ बटे पांच, माइनस बीस, बीस पंचे सौ, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, है ना। तो एफ बराबर बताइए कितना हो जाएगा, एफ बराबर हो जाएगा माइनस का एक सौ अस्सी और माइनस बत्तीस उधर जाएगा प्लस बत्तीस, ठीक है। तो माइनस का एक सौ अस्सी प्लस बत्तीस, बच्चों ये आंसर आ जाएगा माइनस एक सौ अड़तालीस। ये सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चलो आगे बढ़िए। बताइए ये लीजिए फिर से आईटी लिटरेसी का शायद तीसरा सवाल, चौथा सवाल है भैया। आईटी लिटरेसी से चार क्वेश्चन पूछे रहे इस सेट में भाई, दो बाइनरी वाले पूछे गए, एक वो फेयर वॉल वाला पूछा गया और एक आईटी लिटरेसी रही, ये सवाल आ गया। कंप्यूटर के चार क्वेश्चन है भैया इस सेट में। चार बिट के समूह को क्या बोलते हैं बताइए, चार बिट के समूह को क्या बोलते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले एक निबल होता है, अरे एक निबल का मतलब होता है चार बिट, उसके पहले होता है एक बिट। सर एक बिट में जीरो और एक आता है, ठीक है। फिर आता है एक बाइट, एक बाइट, और एक बाइट में बताइए क्या होता है, आठ बिट, और आठ बिट मिलाते ही एक अक्षर बनाते हैं।
तो चार बिट के समूह को बताइए किस नाम से जानते हैं? सर चार बिट के समूह को बोला जाता है निबल, ऑप्शन नंबर ए। बाकी याद कर लो भाई, है ना। तो वन के बी के, यानी इसके बाद आएगा किलोबाइट, बी के मानता है मेगाबाइट, टेराबाइट, पेजी, पेटाबाइट, एक्साबाइट, है ना, पेजी, जेटाबाइट, योटाबाइट, ऐसे तो होता है ना। और इन सभी में बताइए हमें कितना लगाना पड़ता है, दस की पावर दो की पावर दस या दस सौ चौबीस, यानी एक किलोबाइट में दस सौ चौबीस बिट होते हैं। सुना है, एक मेगाबाइट में दस सौ चौबीस किलोबाइट होते, एक टेराबाइट में दस सौ चौबीस मेगाबाइट होता है, एक पेटाबाइट में दस सौ चौबीस टेराबाइट होता है, एक एक्साबाइट में ध्यान रखना दस सौ चौबीस पेटाबाइट होता है, पीछे वाला लिख रहा है। एक जेटाबाइट में ध्यान रखना दस सौ चौबीस एक्साबाइट होता है, और एक योटाबाइट में ध्यान रखना दस सौ चौबीस सर जेटाबाइट होता है। और कई बार ये कैलकुलेशन दस सौ चौबीस में दो की पावर दस के फॉर्म में भी पूछता है, क्योंकि दस की पावर चौबीस को दो की, ए, ए, एक हजार चौबीस को हम लोग दो की पावर दस भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़िए, बताइए। ये सवाल आसान पूछा गया यार, ये सवाल इजी है। सात सौ पचास न्यूटन का एक बल तीस किलोग्राम द्रव्यमान की एक गाड़ी को सोलह मीटर तक खींचता है। कार्य पूछ रहा है, इस सवाल में कुछ भी नहीं है, सीधा सीधा आप कहिए सात सौ पचास न्यूटन का बल सोलह मीटर का मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको कार्य पता चल जाएगा, है ना। वो भी कार्य किसमें पूछ रहा है, आप देखो यहाँ एक गड़बड़ी है, यहां पर पता है क्या लिखा होना चाहिए, किलोग्राम में नहीं किलो जूल में लिखा होना चाहिए था, ठीक है, किलो जूल में, है ना। तो मेरे भाई ये बताओ, सोलह पंचे अस्सी आठ और सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बारह और आठ एक सौ बीस, अब बारह हजार आ गया तो इसको हम लोग बारह किलो जूल कह सकते हैं। ठीक है, तो option number, option number D के साथ जाना चाहिए। चलो आगे बढ़िए, ये लीजिए पैंतीस नंबर, ये एनवायरमेंट का सवाल आ गया, बताइए जल्दी से आंसर दीजिए। पर्यावरण परिवर्तन के प्रति किसी जीव द्वारा किए जाने वाले शारीरिक समायोजन को क्या कहा जाता है? ठीक है, जैसे कि मान लीजिए पर्यावरण में परिवर्तन हो गया, अचानक से आप सर्दी वाले इलाके से गर्मी वाले इलाके में पहुंच रहे तो आपके शरीर के द्वारा कुछ तो क्रियाविधि की जाएगी, हैं, तो आपके शरीर में जो परिवर्तन होगा बच्चों, उस परिवर्तन का नाम क्या बोला जाता है? तो बच्चों उसको बोलते हैं परिस्थिति अनुकूलन, इकोलॉजिकल एडेप्टेशन। ऑप्शन नंबर ए के साथ परिस्थिति अनुकूलन का मतलब ये होता है कि जैसे ही आप दूसरे पर्यावरण में पहुंचे, है ना, तो आपके शरीर में जो भी परिवर्तन दिखेगा उसी को बोला जाएगा परिस्थिति अनुकूलन। अनुकूलन का मतलब ही वही होता है। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बताइए, उत्तर दीजिए। तो बच्चों छत्तीस नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि जब किसी चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विलयन के रंग में परिवर्तन होता है, तो बताइए ये क्या दर्शाता है, है ना। तो बच्चों ध्यान रखना, जब भी कभी हमारे पास किसी भी तरह का कोई विलयन है, आप इसको विद्युत अपघट्य भी कह सकते हो, और इस विद्युत अपघट्य में आप कैथोड और एनोड लगाकर इसमें विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हो, तो याद रखना कैथोड और एनोड लगाकर आपने अगर विद्युत धारा प्रवाहित की तो बच्चों इसके ना कलर में परिवर्तन होने लगता है। बताइए इस ये कौन सा प्रभाव है? तो बच्चों इसको बोला जाता है धारा का ऊष्मीय प्रभाव, धारा का रासायनिक प्रभाव। ऊष्मीय प्रभाव तो दूसरा होता है यार। देखो धारा का ऊष्मीय प्रभाव ये होता है कि जब धारा प्रवाहित की जाती है तो एक ऊष्मा उत्पन्न होती है I square into R into T, ये ऊष्मीय प्रभाव है। और धारा का प्रकाशीय प्रभाव ये होता है कि जब बल्ब वगैरह में धारा उत्पन्न की जाती है तो एक रोशनी भी पैदा होती है, ये धारा का प्रकाशीय प्रभाव है। और चुंबकीय प्रभाव का मतलब ये होता है कि जब धारा प्रवाहित की जाए तो चुंबकीय क्षेत्र आ जाए, ये धारा का कह सकते हो चुंबकीय प्रभाव होता है। बच्चों अगर इसका कलर चेंज होता है तो ये धारा का ऊष्मीय रासायनिक प्रभाव है। और धारा के रासायनिक प्रभाव की खोज करने वाले साइंटिस्ट का नाम था माइकल फैराडे। माइकल फैराडे नहीं, धारा के कह सकते हो रासायनिक प्रभाव के बारे में दिया था। नहीं प्रिया, हीटिंग प्रभाव दूसरा होता है भाई, है ना। तो आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। ओके, तो बच्चों आज छत्तीस ही क्वेश्चन मुझे नजर आए, चालीस क्वेश्चन नहीं नजर आए हैं, है ना। तो आज के सेट में मुझे केवल और केवल छत्तीस क्वेश्चन ही नजर आए। तो ये हमारा जो खत्म हो गया है वो खत्म हो गया है तेईस जनवरी फर्स्ट शिफ्ट, तेईस जनवरी फर्स्ट शिफ्ट का पूरा का पूरा सेट। अब हमारे पास केवल दो सेट और बचे, एक बचा है तेईस जनवरी सेकेंड शिफ्ट, एक बचा है तेईस जनवरी थर्ड शिफ्ट। तो आप सब लोग एकदम रेडी रहिएगा, बाकी बचे दो सेट के बारे में। अच्छा, इस दो सेट के बाद आप लोग क्या पढ़ना चाहते हो? देखो मैं जो भी सीरीज स्टार्ट करता हूं ना, वो एक प्लानिंग के तहत स्टार्ट करता हूं, ऐसा नहीं कि फर्जी में कुछ भी स्टार्ट कर दिया। तो हम लोग एक प्लानिंग के तहत ही आप लोग स्टार्ट करेंगे। पांच जुलाई का पीडीएफ नहीं पढ़ा, ठीक है मैं देख लूंगा। आ, मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर देना कि कौन सा सेट था, ठीक है।
ओके, तो बच्चों आप लोग एक काम बस करना, अभी मैं थोड़ी देर में सेशन एंड करूंगा, फिर से वीडियो खोलिएगा, कमेंट बॉक्स खुलेगा और कमेंट बॉक्स में सब लोग ये जरूर कमेंट करके बता देना कि आपको ये क्लास कैसी लगी। क्योंकि भैया आपके कमेंट का ही मैं भूखा हूं और किसी चीज की तो मुझे भूख नहीं है, है कि नहीं? ओके, तो सब लोग अच्छे से पढ़ाई करिए। और बच्चा मैं फिर से बता दूं, इस बार ना 21 जोन है और 21 जोन में से पहला टॉपर मेरी क्लास का होना चाहिए, चाहे वो सीबीटी 1 हो चाहे सीबीटी 2। मतलब ये मैं प्रण ले लूंगा इस बार कि पहला टॉपर 21 जोन में से हर जोन का पहला टॉपर वो मेरी क्लास का होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। तो बस आप सब लोग एकदम तैयारी हो जाइए, मैं तो पूरी तरह से मेहनत करूंगा और मैं दावा करता हूं और विश्वास दिलाता हूं आपको कि मैं और मेरी टीम इस बार आपके रेलवे के सिलेक्शन के लिए इतनी सी भी कमी नहीं छोड़ेंगे, इतनी सी भी, बशर्ते आपको भी मेहनत करनी है। इवन मैं तो ये सोच कोशिश कर रहा हूं कि मैं ना इस बार जो भी यूट्यूब के बच्चे हैं ना उन सबका डेटा भी कलेक्ट करूं, एक गूगल फॉर्म भरवाते ताकि मैं उनके माँ बाप, उनके भाई बहन, इवन जो है उनका भी एक डेटा कलेक्ट कर लिया जाए कि कौन कौन से बच्चे मेरी क्लास को पढ़ते हैं। उससे क्या होगा, उससे यह होगा कि अगर आपने कभी किसी तरह की लापरवाही की तो मेरा फोन आपके पिताजी के पास पहुंच जाएगा। मतलब वो सारी सारी सुविधाएं जो आप लोग पेड कोर्स में भी नहीं किसी से देखते होगे, वो सारी की सारी सुविधाएं अब हम लोग यूट्यूब पे लाके आने वाले हैं और बहुत जल्द आएगा। थोड़ा सा नोटिफिकेशन आने दीजिए, मतलब मैं यूट्यूब को ही इतना शानदार कर दूंगा, इतना शानदार कर दूंगा कि अगर तुम्हारे पास इतनी सी भी लापरवाही रही दिमाग में, मतलब दिमाग में जरा सा भी ठुड़पेच आया, हाँ भाई साहब फिर देखिएगा बवाल। आपको पता नहीं है, मैं आपके मोबाइल के अंदर से बैठे बैठे ना दुनिया हिला सकता हूं आपकी। उसके लिए आपको मेरे से जुड़ना पड़ेगा और दुनिया हिलाना जरूरी है, सिलेक्शन के लिए दुनिया हिलाना जरूरी है। जब तक दुनिया नहीं हिलेगी आप ना मस्ती में पड़ते रहोगे, है कि नहीं? चलिए, तो ये हम सब प्लानिंग करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अभी ना इसलिए क्योंकि अभी एक बार नोटिफिकेशन आ जाए फिर आप देखिए ना, 21 जोन में से हर जोन का टॉपर पाठशाला रेलवे का होगा, विश्वास मानिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।